आप सभी को में तरफ से प्यार भाना मज़कार, मैं या नाम तरुन ग्रोवर है और मैं पिशले 5 साल से SSE और Bank Examination के लिए Competitive English Teach कर रहा हूँ और आज मैं अपना English Language का सबसे important chapter शुरू करने जा रहे हैं और ये हैं Adjectives अब इस chapter के अंदर हम सारे concepts को deal करने वाले हैं जो किसी भी competitive examination में आते हैं चाहे वो SSE हो, Bank हो, CDS हो, CPO हो तो हर एक competitive examination में अगर आपका ये chapter आता है तो इसके अंदर जो मैं concepts आपको बढ़ाऊँगा तो वो सारे concepts आपके clear हो जाएंगे ठीक है? तो इस chapter को हम बिल्कुल basics से advance तक deal करेंगे इसके अंदर हम सारी बाते करेंगे लेकिन पहले मैं आपको कुछ fundamentals ही पढ़ाऊँगा क्योंकि मैंने आपको पहले भी कहा है जब मैंने आपको दूसरे chapters पढ़ाई थे तब भी मैंने आपको कहा था कि आप कितने मर्जी concepts पढ़ लीजिए कितने मर्जी rules सीख लीजिए कितने मर्जी उसे implement कर लीजिए लेकिन जब तक किसी चीज के basics नहीं पताऊंगे या जब तक किसी चीज के fundamentals नहीं पताऊंगे तो उस chapter को पढ़ना बेकार है वो बिल्कुल भी आपके लिए beneficial नहीं होगा उसके पीछे कारण यह है कि बहुत बर ऐसा होता है कि rules हमें याद नहीं रहते लेकिन अगर हमने छोटे छो concepts होते हैं जो basics होते हैं वो पढ़े होते हैं तो rules अगर हमें याद नहीं भी है तो वो basic का use करके भी कई बार हम error निकाल देते हैं कभी-कभी हमें तब भी mistake मता लग जाती है क्योंकि होता है न कई बार examination में यह trick बगारा जो होती है यह काम नहीं करती है यह सारी short trick fail हो जाती है तो अगर basics आते हैं तो यकीन मानिये दोस्त आपकी जो language है न सिर्फ यह chapter नहीं language में हर एक चीज आपकी बहुत अच्छी हो जाएगी लेकिन जितने भी बच्चे होते हैं जो नहीं-नहीं त्यारी करना शुरू करते हैं किसी भी competitive examination की उनको यह रहता है कि बस trick बता दो या बस मोटी-मोटी चीज़े बता दो तो मोटी-मोटी चीज़े जो बच्चे पढ़ रहे हैं आप उनसे पूछ के देखिए एक बार क्या वो मोटी-मोटी चीज़ों को याद कर लेने से उनके concepts अच्छे हुए हैं या नहीं हुए है तो यह मेरा personal opinion है कि मुझे ऐसा लगता है कि हर एक बच्चे को बिल्कुल चाहे अगर chapter चार घंटे का है तो तकरीबन आदा घंटा तो उसके basics उसको पढ़ नहीं पढ़ने चाहिए कुछ बच्चे होते हैं जो ज़्यादा ना चीज़ों को वो कर लेते हैं कि हमको तो sir English आती है आपको fundamentals भी चाहिए तो वैसे तो मैंने हर एक chapter से पहले subject कैसे identify करते हैं object कैसे करते हैं subject complement क्या होता है transitive verb क्या है in transitive verb क्या है finite verb क्या होती है non finite verb क्या होती है यह सारी बाते बता चुका हूँ तो आप वो वाली वीडियो से बच्चे देख सकते हैं ठीक है अब इस add का मतलब क्या होता है इस add का मतलब होता है addition addition का मतलब जोड मतलब कहीं पर यह शब्द जो है जोड़ता होगा तो adjective से कैसा word होता है जो किसी noun या pronoun का modify करता है यह chapters मैं आपको अलड़ी पढ़ा चुका हूँ nouns भी पढ़ा चुका हूँ की विशेष्टा बताता है उनको modify करता है और वहीं दूसरी तरफ कोई पूचे की noun क्या होता है तो noun एक naming word होता है हाना की noun complete पढ़ा दिया लेकिन simple सी बात कर रहा हूँ कि noun एक naming word होता है और noun एक ऐस word होता है जो noun को replace करता है clear एतनी बात कुछ extra अगर information आपको मैं याद दिला हूँ तो मैंने आपको basics जो class ली थी उसमें बताया था कि अगर किसी भी word के पहले बिटा article आजाए किसी भी word के पहले article आजाए तो article हमेशा एक ही word के लिए होते है और जो word होता है वो noun होता है मतलब article किसी word के पहले है तो उसका parts of speech noun है फिर एक point और बताया था अगर कोई भी word लिखा हुआ उसके साथ अगर आप S या ES लगाते है क्या लगाते है S या ES और वो जो शब्द है वो plural बन जाए हाँ बिटा कैसा बन जाए plural बन जाए तो वो शब्द भी हमारा क्या होता है noun होता है तो यह मोटी मोटी information जो पहले बताई थी उसको एक रेकाब दे दिया अब यह क्यों बताई उसको समयने के लिए नीचे आपके सामने एक phrase है एक word है sorry उसको पढ़ेंगे मैंने कहा a girl yes or no अब मैं आपसे पूछू कि girl का parts of speech क्या है तो आप कहेंगे sir यह noun है मैंने कहा कैसे पेचाना आपने कहा article से article जिसके पहले आते हैं बिटा वो क्या होता है noun अभी था एक लड़की अब है एक सुन्दर लड़की कैसी लड़की सुन्दर करन्या तो यह a है article किसके लिए बिटा girl के लिए noun को modify कर रहा है क्या beautiful yes or no तो beautiful क्या है यहाँ पे beautiful आपका adjective है कैसी लड़की सुन्दर लड़की ऐसा शब्जो किसी noun के बारे में बताए उसे हम क्या कहते है adjective कहते है example की दोर पे मैंने कहा she is beautiful अब आप ध्यान से देखें यहाँ पे जो beautiful word है यह actually में किसको कहा जा रहा है तो आप कहेंगे सर शी को कहा जा रहा है she English language में क्या होता है pronoun होता है I, V, U, He, She, It, They यह सबके सब क्या होते है pronoun होते है pronoun के बारे में जो word बताए है वो भी क्या होता है adjective होता है तो हमको साफ-साफ यह बात clear होगी कि adjective है कैसा word होता है जो किसी noun या noun की विशेष्टा बताता है उनको modify करता है clear है हलां कि यह बाते पहले बताई थी लेकिन recap ले लिया है अगर मैं इसके fundamentals की बात करूँ तो इसके fundamentals में बहुत सारी चीज़े भी पढ़नी है अभी chapter शुरू करने से उनी से मैंने कुछ sentences आपको दी है आप पहले एक बाद खुद नजर डालिए और मुझे बताईए अगर examination में आज पहली बात तो ये sentences आपके आए ही हुए है ये जितने भी sentences मैंने आ लिखे है in the garden वाला, given that वाला और mr. जस्वन सिंग वाला ये तीनो sentences examination में अलड़ी आ रखे है तो आप खुद एक बार अपनी basic reasoning लगाईए बताईए कि क्या इसके अंदर error है और क्या नहीं है वीडियो को pose कर लीजिए और उमीद करता हूँ कि अब आपने error ढूंड लिया होगा नहीं ढूंडा most diligent and wisest है न तो ये उल्टा लिखा हुआ wisest यहाँ पे आएगा और most diligent वहाँ पे जाएगा अगर आपने तीनो questions का सही answer दिया था तो बहुत अची बात है उसे एक बार logically अप्रोच करने की कोशिश करते हैं आप देख लीजे आपको logically पता या नहीं पता और जिन्होंने बिल्कुल भी answer नहीं थिया जो बिल्कुल confused होगे वो तो आज यह बिल्कुल अच्छे से सीखने की कोशिश करेंगे ठीक है बटा आजो शुरुआत करते हैं adjectives की adjective में जो भी topic हमें पढ़ने हैं जितने भी concepts हमें पढ़ने हैं उन सारे concepts का base यह बला topic है क्या नाम है इसका? degrees of comparison बच्छवन में आपने पढ़ा होगा positive degree, comparative degree, superlative degree सभी students ने बच्छवन में पढ़ा होगा नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं 0 सो सिखाता होगा आपको degrees of comparison इस बात को समईने के लिए आपको तीन sentences आपके सामने उनको देखना पड़ेगा आप इन तीनो sentences पर एको नजर डालिए पहला sentence क्या लिखा हुआ है? this mango is sweet दूसरा sentence this mango is sweeter than that mango तीसरा sentence this mango is the sweetest of all सबसे पहला सवाल, सबसे पहला question मेरा आप लोगों से यहाँ पे जो sweet word लिखा हुआ है sweet मैंगो कैसी fruit का नाम है अगर fruit का नाम है तो naming word है और अगर naming word है तो आपको पता है कि mango यहाँ पे क्या है मैंगो यहाँ पे noun है yes or no और ऐसा word जो noun के बारे में बता है उसे हम क्या कहते है? sweet adjective कहते है कि आम कैसा है? आम मीठा है किसी noun की विशेष्टा बताई जा रही है yes or no clear है सवाल मेरा आपसे दूसरा ये है कि यहाँ पे जो word लिखा हुए sweeter ये क्या है इसका parts of speech क्या है और ये जो एक और word यहाँ पे लिखा हुए sweetest इसका parts of speech क्या है क्या ये भी adjectives है ये और कोई words है बोलो क्या ये दोनों भी adjectives है या और कोई word है चलिए इस point को clear करने के लिए हम यहाँ चलते है मैंने आपसे पूछा कि go go का parts of speech क्या है general parts of speech हलांकि go बहुत तरीके से use हो सकता है लेकिन simple अगर मैं general वेम पूछू कि go का parts of speech क्या है तो आप बोलो कि go का मतलब जाना जाना मतलब action और action का मतलब क्या होता है verb हाँ की ना सबको पता है अब हमको पता ये verb की first form है लेकिन मैं आपसे पूछू कि इसकी second form क्या है तो आप कहेंगे sir went और रगर मैं पूछू कि third form क्या है तो आप क्या कहेंगे gone yes or no go went gone अम मुझे बताएंगे अगर ये verb थी तो क्या ये noun बन गी क्या और ये adverb बन गी क्या नहीं ना ये भी verb है ये भी verb है और ये भी verb है बस ये verb की first form थी ये second form है और ये third form है कहने का मतलब अगर verb की first form और natural form verb है तो उसके जूड़े जितने भी parts होते है वो भी सबके सब क्या होंगी verbs होंगी yes or no अगर ये आपके सामने adjective आपको दिखाई दे रहा है ये natural form में ये adjective है तो उसके जितने भी parts होंगी वो भी सबके सब क्या होंगी लेकिन difference verb और adjective में ये होता है कि verb की forms होती है वी 1, वी 2, वी 3, वी 4, वी 5 लेकिन adjectives में form नहीं होती adjective में अलग-अलग degrees होती है क्या होती है degrees ये जो simple तरीके से लिखी होगी ये natural way में ये positive degree का adjective होता है ये comparative degree का है ये superlative degree का है इसे हम आगे चल के पढ़ेंगे अभी ये क्या है लेकिन मैं आपको बताना चा रहा हूँ कि ये भी आपका adjective है ये भी आपका adjective है और ये 3-3 adjective है लेकिन ये 3-3 forms नहीं बोलेंगे क्या बोलेंगे ये 3-3 अलग-अलग degree है लेकिन verbs में क्या होती है verbs में अलग-अलग forms होती है यहां तक बात समय रहा है बिलकुल समझ में आया अब दूसरा point समझेंगे कि क्या यह adjective आपको natural form में दिखाई दे रहा है आप कहेंगे definitely दिखाई दे रहा है तो adjective अपने natural form में तभी होता है adjective अपने natural form में simple form में प्राकुतिक form में तभी होता है जब कोई भी तुलना कोई भी comparison नहीं करना होता है बस किसी चीज़ के simple quality बतानी होती है जैसे यहां पर कोई comparison नहीं हो रहा है बस यह बताया जा रहा है कि आम जो है मीठा है लेकिन ध्यान से देखो अगले जो form है आपके adjective इन्होंने अपनी पूरी form चेंज कर रखे मतलब रूप पूरा बदल रखा है और adjective अपनी degree या रूप तभी बदलता है जब कोई नो कोई तुलना होती है कोई नो कोई comparison होता है जैसे example के तोरुपे यह वाला आम इस वाले आम से मीठा है और यह वाला आम सबसे मीठा है समझ में आ रहा है तो यह भी adjective लेकिन अब देखो form बदली हुई है तो point क्या है adjective हमेशा अपने natural form में होगा अगर कोई तुलना नहीं करनी है जैसे कोई तुलना करनी होती है तो adjective अपनी natural form को या degree को बदल लेता है और इनी बदली हुई degrees को हम बोलते है degrees of comparison और यह अलग-अलग type की होती है समझ में आया वैसे तो adjective अपने natural form में होगा लेकिन जैसे ही कोई comparison करना होगा तो adjective अपनी degree या form change कर लेगा और इस बदले हुए forms को या degrees को हम बोलते हैं आज यह समझने के कोशिश करते हैं सबसे पहले बात करते हैं positive degree की हालांकि बहुत सारे exceptions भी आएंगे ऐसा नहीं है कि जो बात मैंने कह दी कि वो पत्थर की लकीर होगी कि अब ऐसा ही होगा कि adjective जैसे मैंने कहा कि जब कोई तुलना नहीं करनी होती है तो natural form में होता है तो इसमें exceptions भी हो सकते हैं बहुत सरी बाते हो सकते हैं जैसे chapter में मागे बढ़ते चलेंगे तो points आपके clear होते चलेंगे ठीक है? चलो सबसे बहले बात करते हैं positive degree की इसे natural degree का adjective भी कहते हैं और यह क्या गाम करता है? यह denote करता है simple quality किसी इनसान की या किसी चीज की yes or no जैसे कि पीछे था this mango is sweet कोई पूछे आप से की sweet का parts of speech क्या है? तो आप कहेंगे adjective है कोई पूछे कौन से degree में है? तो आपने कहने सर्फ positive degree में है इसका जो note मैंने आपको बताया था वो क्या बताया था? कि positive degree is used when no comparison is made मतलब positive degree का use तब होता है जब कोई भी तुलना या कोई भी comparison नहीं करना होता बोलो हाँ चले आगे? चलो जी अब बात करते है comparative degree की ये comparative degree क्या होता है? ये positive degree से ज़्यादा quality को show करता है जैसा कि मैंने कहा कि ये वाला आम इस वाले आम से मीठा है तो positive degree से ज़्यादा quality show करता है ध्यान रखिएगा और इसका English language में एक structure होता है क्या structure होता है? हम subject लिखते हैं, फिर verb लिखते हैं और फिर comparative degree को लिखते हैं और उसके बाद आता है then हाँ जी बोलेंगे मेरे साथ बोलेंगे पीछे क्या आता है then ये बहुत important point है 99% of the time comparative degree के बाद then आता है 1-2% कभी कभी नहीं भी आता वो कब नहीं आता वो आगे चलके बताएंगे अभी के लिए आप ये जानिए कि comparative degree के बाद हम use करते हैं then का example के तोर पे खास बात ये है क्या खास बात है it is used to compare only two persons or things केवल दो व्यक्तियों को और वस्तु को compare करने के लिए use होता है इस बात को ध्यान रख्षे का clear है सारी बाते चलते बने आगे चलिए अभी बात करते हैं superlative degree की ये superlative degree नाम से आपको clear दिखाई दे रहा है क्या होता है superlative degree it denotes the highest degree of quality क्या कहा जो सारवादिक गुन बताता है किसी बस्तु किसी व्यक्ति का किसी person ये किसी थिंक का उसे हम superlative degree कहते हैं सबसे important इसका example this mango is the sweetest of all ये आम सबसे मीठा है highest degree of quality जो आपको बताए तो ये adjective है लेकिन कौन सी degree superlative degree इसका important point क्या है it is used to compare more than two persons or things ये दो से ज़्यादा persons or things को compare करने के लिए आता है basics आपके clear हुए अभी इसमें बहुत सारी बाते हैं positive simple quality बताता है जब कोई तुलना नहीं होती थब आता है comparative positive से ज़्यादा quality होता है इसके बाद then का use करते हैं persons or things को compare करने के लिए आता है हाँ की ना अब आपके जहन में doubt आएगा आपके जहन में doubt ये आप बूलेंगे सर सारी बाते समझ में आगी कि adjective एक ऐसा word होता है जो किसी noun या pronoun को modify करता है वो बात समझ में आ गई फिर आपने कहा कि degrees पढ़नी हो degrees में आपने तीन degrees बता दी वो बात भी समझ में आए वही कि positive है comparative और सूपरलेटिव है और उनके usage भी समझ में आ गए हमें लेकिन एक बात समझ में नहीं आए कि सर ये positive से comparative और comparative से superlative बनाते कैसे ये positive से comparative और comparative से superlative बनता कैसे, अब कुछ बच्चे कहेंगे सर ये तो बहुत असान है, आप कोई word हमको देखे देखिए, अभी हम बना के दिखा लेते हैं, तो मैं आपको एक word देता हूँ मुझे बताओ कि इसका comparative और superlative कैसे बनेगा, मैंने कहा tall तो आप कहेंगे सर ये तो बहुत असान है tall, taller, tallest low बना दिया, क्या दिक्कती, बच्चपन में हमारे master जी ने सिखाया, ऐसा मत समझा हमको बिल्कुल भी नहीं कि आप बिल्कुली ललू-लाल समझ रहे हो, भोला भंडारी समझ रहे हो, नहीं हमको आता है, ये चल रहा है तो फिर मैंने आप से पूछा कि beautiful का बताओ आपने का लो सर ये भी बहुत असान है beautiful, more beautiful और most beautiful तो मैंने कहा इसका beautifuler क्यों नहीं बनाया, और इसका फिर beautifulest क्यों नहीं बताया, बनाया superlative degree, ये अगर अगर मैं आप से पूछा हूँ, तो आप क्या जवाब देंगे सर छोटा शब्द हो तो ER लगा देते हैं, जैसे tall, taller, tallest था, और बड़ा शब्द आया तो more और most लगा दिया, more beautiful most beautiful, हाँ की नग, लेकिन अगर मैं आप से पूछा हूँ, कि आपने tall का tall, taller, tallest बनाया क्या tall का more tall भी हो सकता है हो सकता है या नहीं हो सकता, definitely हो सकता है तो हम कब identify करेंगे कब इसमें ER लगेगा और कब more लगेगा, कहने का मतलब बच्चों को थोड़ी सी नग complications रहती हैं चीजों में, confused रहते हैं कि positive से comparative, comparative से superlative बनता कैसे है तो अभी मैं आपको बिल्कुल basic point बढ़ा रहा हूँ आगे चलके इसके अंदर exceptions भी आएंगे दूसरी बात कि जिस तरीके सा भी मैं बढ़ा रहा हूँ उस तरीके से किताबों में नहीं लिखा हुआ है किताबों में थोड़ा दूसरी तरीके से लिखा हुआ और वो बहुत ज़दा घहराई में academically लिखा हुआ है मैं उसको बहुत सरल करके बहुत lucid way में समझा रहा हूँ जिससे आपको competitive examination में help मिल जाएगी क्योंकि अभी हम बात करेंगे one syllable की more than one syllable की हाला कि आप phonetics बढ़ेंगे तो वो काफी detail में है one syllable more than one syllable उसको हम अभी उस पर नहीं जाएंगे क्योंकि वो SSE का part नहीं है ना bank का part है ना किसी भी competitive examination का part है अभी जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ उस तरीके से समझेंगे चीजों को सरल बनाने के लिए आपके सामने लिखा हुआ adjective of one syllable और फिर लिखा हुआ adjectives of more than one syllable आसान भाशा में बता हूँ वैसे तो one syllable more than one मैंने कहा कि यह अलग चीज है लेकिन मैं आपको आसान भाशा में बता रहा हूँ चीजे थोड़ी सी modify करके अपनी इसके अंदर कुछ चीजे लगा के आपका कोई question गलत ना हो one syllable ऐसे adjective होते हैं जिनको हम एक ही बारी में pronounce कर देते हैं जो हमारे मुझ से एक ही बारी में निकलते हैं जिसको बोलते समय हम रुकते नहीं है और more than one syllable वो वाले adjectives होते हैं इसको बोलते समय हम बीच में रुकते हैं जिसको बोलते समय हम बीच में रुकते हैं थोड़ा सा pose लेते हैं example के तोर पे आपने कहा tall बोल लगवा है tall रुक है नहीं रुक है cool आगे जिए है था होट brave वाइन समय में है बहुत हलका सब break आ रहा है वैसे तो यह अलग चीजा मैंने आपको बता दिया लेकिन अभी आप इसको ऐसे ही समझो ठीक है तो जिनको हम एक ही बारी में pronounce कर देते हैं उनका अगर आप comparative और superlative बनाते हैं तो comparative के लिए er लगाते हैं और superlative के लिए est लगाते हैं ठीक है और ज के अंदर भी exception है कोछे बच्चे कहते हैं इनको बोला जा सकता है तो आपने कभी को किसी को क्रें कर सकते हैं कर सकते हो जhouते पढ़ें यह अगली हुआ, चलो आओ तो फिर, है ना, तो points हमें आया, तो एक ही बारी में बोला, tall, cool, hot, tall, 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 tallest, cool, cooler, coolest, hot, hotter, hottest, और फिर आगे beautiful, more beautiful, most beautiful, most beautiful, ऐसी honest, more honest, most honest, इसमें जो exception है, आगे चलके जब chapter के concept शुरू करेंगे, तब बताऊंगा exception, ठीक है, तो उमीद करता हूं कि basic सारे आपके clear हो गए, ठीक है, अब basic से ही कुछ questions पूछता हूं, और फिर chapter के शुरुवात करेंगे, क्या बोलते हो, ready, पक्का, 100%, आजओ सामने आजओ, शुरुवात करो, बताऊ गई, बताऊं कोई गलती, He is the kindest and generous of all my friends, आप बोलेंगे सर बिलकुल गलती है, जब कभी भी English language में आपको and दिखाई दे, and के जिस तरफ, अगर इस तरफ कोई ऐसा word है, verb है, तो आगे भी verb, अगर इधर noun, तो आगे भी noun, अगर इधर adjective, तो आगे भी adjective, अगर इधर verb की first form, तो आगे भी either second, तो आगे इधर भी adjective होगा, वो भी superlative degree में बनना चाहिए, और ये more than one syllable का adjective है, generous, लंबा word है, हाँ की ना, तो इसको फिर आप superlative में बनाना चाहिए, क्या बनेगा, most generous होना चाहिए, he is the kindest and most generous of all my friends, सारे दोस्तों में से सबसे ज़्यादा दयालू और generous है, ठीक है, उदार है, clear है, and के साथ दोनों तरफ same degree होनी चाहिए, ये superlative थी, तो ये भी superlative करनी पड़ेगी, इसका superlative est लगता है, क्योंकि kind one syllable, और इसका आपका क्या बना रहे है, most बना रहे है, ठीक है, चलो, आगे चलते है, of the two candidates, I think he is the best suited, हाँ जी बताएंगे, of the two candidates, I think he is, अब देखो, कितने candidates हैं, कितने आदमी थे, दो थे सरका, दो थे, तो फिर ये superlative कैसे आया, ये तो दो से जादा के लिए आता है, हाँ की न, तो इसका आप कैसे बनाएंगे, बिट्टा, better करेंगे, ठीक है, good, better, best, हाँ की न, of the two candidates, I think he is the better suited, अब आप कुछ बच्चे सोच रहे होंगे, जिन it doesn't know that Mount Everest is the most highest mountain peak, उसको नहीं बता था कि जो Mount Everest है, वो most highest mountain peak, mistake क्या है, अचा ही बताओ, highest, क्या आपने आप में superlative degree है, high, इसका comparative क्या बनेगा, high, higher, highest, पही तो बनेगा, one syllable, high, higher, highest, तो फिर आप उसके साथ most कैसे लगा रहे हैं, आप EST भी लगा रहे हैं, most भी लगा रहे है तो जब आपने एक word को superlative degree बना दिया, तो double superlative कैसे कर सकते हैं, तो most हटा दोना यहां से, जैसे कुछ लोग बोलते हैं, most best, ऐसा कैसे बोल सकते हैं, नहीं हो सकता न, best तो best है न, वो पहली superlative degree में तो most को लगा रहे हैं, आज हो चलो आगे चलते हैं, in the garden were the more beautiful flowers and silver bells, अब इस question के structure को देखके ही बचे confuse होगे, इस question के structure को देखके बचे confuse होगे हैं, इस structure में क्या है, actual में verb पहले आई हुई है, और आगे subject आया हुआ है, हाँ की न, और आप उसको देखके puzzle होगे, लेकिन बात puzzle होने की नहीं थी, बात थी, बस error बताना था, कि garden में बहुत comparison तो नहीं, जब comparison ही नहीं हो रहा, तो adjective बदली हुई form कैसे लेगा, natural form लेगा, जब भी comparison होता था, adjective तभी form change करता था, comparative या superlative, लेकिन जब कोई comparison नहीं है, तो natural form में जाना चाहिए, तो ना ही more आ सकता, ना ही most आ सकता, ठीक है, तो आप कुछ भी नहीं लगाएंगे, बस more तो दो के लिए आता है, comparative degree है, हाँ की ना, comparative degree, और most आपकी superlative degree है, तो दोनों भी नहीं आ सकता, ना, comparison तो यहाँ पर हो नहीं लगा, तो आप more हटा देंगे, तब भी चल जाएगा, in the garden worthy, beautiful, flowers and silver bells, लेकिन फिर भी इसकी intensity बतानी है, तो आप more की जगा very लिख सकते हैं, मोहन, comparison हो रहा भाईया, तो then लिखा हुआ है, और आगे and लिखा हुआ है, अब बताओ दोनों तरफ positive degree करूं, या दोनों तरफ comparative degree करूं, good और strong करूं, या better और stronger करूं, आगे देखो then लिखा है, then लिखा है, तो मतलब comparison हो रहा है, तो इससे क्या करोगे, आप good, better, और फिर and same चीज को जोड़ रहा है, तो आगे stronger बोलो हाँ, चले आगे, चली है, जी बहुत ही प्यारे बच्चे हैं, आगे देखते हैं, अगला question आपके सामने, क्या हो गया, the most sweetest songs are those, पहले ही बता लग गया, चलो कोई नहीं, फिर भी पूरा बढ़ो, देखो, कभी कभी क्या होता है, एक्जामनेशन में जब हम कोई sentence पढ़ते हैं, तो हमेना error दिख जाता है, या feel हो जाती है, कि यहाँ कुछ गलती है, लेकिन आपको भले feel हो जाए, या error दिख ज होता है, और आगे चलके एक strong error होता है, strong error का मतलब की verb वले error, tenses वले error, voice वले, यह बहुत strong errors होते है, तो बहुत बार हमें लगर ही होती है, कि यहाँ गलती है, लेकिन आगे चलके बहुत strong error होती है, हमें दिखती नहीं है, तो sentence को फिर भी पूरा बढ़ेंगे, the most sweetest songs are those that attenate our restlessness when they are listened, attenate का मतलब किसी दर्द को कम करना, जैसे पीता हूँ गम भुलाने के लिए, क्यों पीता हूँ गम भुलाने के लिए, तो उसको आप कम कर रहे हैं, attenate कर रहे हैं, mitigate कर रहे हैं, पेंकिलर जो लेते हैं, वो भी attenate करता है हमारे दर्द को, लेकिन ग the sweetest लिखा हुआ है, यह superlative degree है, अपने आप में ही, क्योंकि ESP है, तो फिर बेटा most कैसे आएगा, simple बात है, double superlative नहीं बना सकते, नहीं double comparative बना सकते, more better भी नहीं बोल सकते, क्योंकि better अपने आप में comparative है, तो more better क्या होता है, बोल दो हां, चले आंगे, चलो, the sweetest songs are those, sweetest songs वो होते हैं, जो कम करते हैं हमारी restlessness को, जो उनको सुना जाता है, चलो, there are very fewer hotels providing facilities for guests who want to bring their pets and along with them, there are very fewer hotels, एक बाहा बताओ, fewer few, fewer fewest, यह तो comparison कर रहा है, जबकि comparison तो तब होता है, यह तो comparison, यह जो fewer word है, यह comparison के लिए use होता है, few, fewer, fewest comparative degree है, लेकिन यहां तो कोई comparison होई नहीं कि बस बहुत कम hotel हैं, जो provide करवाते हैं ऐसी facility, guests के लिए, जो अपने कुत्तों को या pets को, कुत्ते तो नहीं बोला, pets बोला है, cat भी हो सकती है, साथ लाना चाहते हैं, बहुत कम ऐसे hotels हैं, तो तुलना तो नहीं हुए, तो फिर आपको positive degree use करनी पड़ेगी, और वो होती है, few fewer, fewest, few आपकी positive degree, yes or no, चल दें आगे, चलो जी आगे, the car flew off the road and fell into the valley, ठीक है, flew off the road, मितलब road से उड़ती हुए, ऐसे side हो गई, और valley में गिर गई, because Amit was driving faster, फिर से वही बाली बात comparison नहीं होता, बस Amit तेज दोड़ा रहा था गाडी को, तो comparison नहीं होता, तो पड़ेगी उस करना पड़ेगा, क्या हैगा, fast, ठीक है, चले, चलो जी अगला, given that there was so less, अब देखो, बहुत important, ध्यान से देखना, given that there was so less time, I think that the students have done a good job, बहुत कम टाइम था वापे, और इसलिए मुझे लगता है कि students ने बहुत बढ़ी आगाम किया, कम टाइम होने के बावजूद भी, तो आप ये देखे, less, मुझे आप बताईए, ये little इसकी होती है, positive degree, बताता चल रहा हूँ, जो आपको नहीं पता है, जो थोड़े से confused करते है, little, less होती है, comparative और lesser भी होती है, comparative, और least इसकी होती है, superlative degree, little, less, least, तो क्या यहाँ कोई तुलना है या नहीं है, बस बहुत कम time था, और मुझे लगता है कि students में बहुत बढ़ियां काम किया है, बोल दो, कोई तुलना नहीं है, कोई तुलना नहीं है, तो बटा, आप positive degree लगाएंगे न, yes or no, yes or no, चले आगे, चलो जी, आगे चलते हैं, these people are good and wiser in terms of their social intercourse, हाँ बई, and लिखा हुआ है, and के इधर जैसी वैसे उदर भी वैसी, हाँ के न, एक तरफ है घर वाली, एक तरफ भार वाली, चलो आओ, जोक से बाट मुद्धे पर आते हैं, तो बताओ मुझे दोनो तरफ positive करूँ या दोनो तरफ क्या करूँ, comparative करूँ, good and wise करूँ या better and wiser करूँ, बताओ आप बताओ, चलो, बताओ, कोई तुलना नहीं है न, यापे, these people are good and wise in terms of their social intercourse, social intercourse का मतलब होता है कि, समाज में जिस तरीके से वो वारतलाप करते हैं, उनकी communication है, या उनका behavior है दूसरों के साथ, तो उस scenario में वो बहुत अच्छे हैं और समझदार हैं, तो कोई तुलना नहीं है, या तुलना नहीं है, तो फिर आप दोनों तरफ positive करो, good and wise, yes or no, चल लें आगे, समझ में आ रही है, बाते नहीं आ रही है, अभी basic ही चल रहा है, अभी तो मैंने advanced बाते कुछ बताई नहीं है, ठीक है, चलो, आ गया वो question, Mr. Jaswan Singh वाला, बताओ भी, Mr. Jaswan Singh is the most diligent and wisest member of parliament, कुछ गलती, आप बोलोग यह diligent क्या, diligent का मतलब महनती, laborious जिसे हम कहते है, hard working, ठीक है, और wise तो समझदार बुद्धिमान आपको बता है, ठीक है, तो parliament में, वैसे हमारे teacher ने इसको ऐसे याद करवाया था, diligent को, बोला उन्होंने, कि दिल्ली के जैंट्स होते हैं, दिल्ली के जैंट्स वो बहुत महनती होते हैं, हमारे teacher ने ऐसे गाता, बिटा ऐसे याद करें, दिल्ली के जैंट्स होते हैं, तो मैंने पूछा मैंगा, सब दिल्ली के जैंट्स महनती होते हैं, दिल्ली के जैंट्स महनती होते हैं, दिल्ली के जैंट्स महनती होते हैं, चलो कोई बात नहीं, कोई भी महनती हो च तुम लोग जूते पड़वाओगे तो बात क्या है हमारे कॉलेज में भी बहुत मदलब फैमिनिस्म का बहुत सीन था 111 लड़किया थी मेरी क्लास के अंदर कॉलेज में 111 लड़किया थी ठीक है और मातर 20 यह 22 लड़के थे बस अब इंग्लिश लिट्रिचर के में बात कर रहो हूं और फैमिनिस्म का बदा कितना बोल बाला है कुछ बोल भी दो तो भाया लेकिन हां वैसे बोलना भी क्या है ठीक है बड़ाबर का हक दार मिलना चाहिए हां बस सूडो फैमिनिस्म नहीं होना चाहिए एंकरेश्ट करना ही आजो, तो Mr. Jaswan Singh is the most diligent and wisest a point क्या है, point यह है क्या यहाँ पे and अरे दादा क्या हुआ दादा pen आया नहीं आया आया pen आया, चलो तो मैंने कहा क्या है यहाँ यहाँ पे and लिखा हुआ यह नहीं लिखा हुआ आपने कहा जी सर क्या and के दोनों तरफ same same degree आती है नहीं आती है आपने कहा जी सर मैंने कहा क्या यह most diligent superlative degree है आपने कहा जी सर और मैंने कहा wisest आपने कहा यह भी superlative degree है यह one syllable था तो इसलिए wise, wiser, wisest होता है और यह more than one था diligent तो more diligent और most diligent होता है इसका superlative तो सही लिखा हुआ है लेकिन आपको मैं बात बता दू कि यह one syllable का superlative degree है यह more than one syllable का superlative degree है अब ऐसा करने से दिक्कत क्या होती है कि जब इस तरीके से लिखा जाता है तो यह जो most उतना है ने बटा most यह इसके लिए भी आ जाता है जबकि अगर यह most इसके लिए आता है तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि इसका superlative most diligent ही बनता है लेकिन अगर यह most इसके लिए भी आ गया तो वो गलत हो जाएगा क्योंकि वो अपने आप में superlative degree है wisest उसमें EST लगा हुआ और यह most आ जाने से यह double superlative हो जाएगा तो इसकी problem को कैसे solve कर सकते हैं इसकी problem को solve करने के लिए आप एक काम केजिए wisest को इदर ले जाएगे और most diligent को इदर ले जाएगे उससे क्या होगा कि जो most word है भी यह इसी के लिए आया हुआ इसके लिए नहीं आया हुआ हुआ पहले वाले part में देखा अगर हम इसको ऐसे लिखते हैं तो यह तरीके का common निकला हुआ दिखाई देता कि इसके लिए भी और इसके लिए भी जबकि इसके लिए तो सही है लेकिन उसके लिए नहीं आ सकता बोलो हाँ समझ में आया तो इसलिए आपको इसको इदर और उसको इदर और अगर मैं आसान भाषा में समझाओं तो ध्यान रखिएगा जब कभी भी and के साथ दो-दू adjective जूडे हुए हो चाहे वो positive degree हो चाहे वो comparative हो चाहे वो superlative हो चाहे वोटा positive हो comparative हो और superlative हो अगर and के दोनों तरफ adjective है ठीक है तो इदर पहले आता है one syllable का और बाद में आता है more than one syllable का पहले one syllable का बाद में more than one syllable का समझ में आया जैसे example के तोर पे मैंने कहा she is ठीक है she is more beautiful she is more beautiful and and taller than I she is more beautiful and taller than I हम टाइ सेंटिंग गलत है सही है definitely wrong है and के इदर भी comparative degree इदर भी comparative degree वो बात तो सही है और comparison हो भी रहा है लेकिन आप देखो ये more than one syllable है और ये one syllable है हाँ की न और उस case में क्या होता है ये more इसके लिए तो आ गया वो ठीक है ये more इसके लिए भी आ गया और beautiful के लिए आता है तो बहुत अच्छी बात है लेकिन taller के लिए आ जाए तो गलत हो जाएगा क्योंकि more taller अपने आप में superfluous term है अनाव इस शब्दों का यूज़ कर रहे हैं क्योंकि पक्की बात है उमीद करता हूं कि ये वाली type आप लोगो एकदम बिल्कुल clearly समझ में आ गई होगी तो उमीद करता हूं ये सारे concepts आपने सीख लिए होंगे अब हम chapter की शिरुवात करेंगे अब chapter में भी ऐसा नहीं है कि direct में आपको बिल्कुल high five या advance बताने लग जाओंगा नहीं इसमें भी आपको step by step लेके चलूँगा पहले कुछ आसान चीजे हैं वो आपको सिखाता हूं थोड़ा confidence आपको boost करता हूं उसके बाद इसके अंदर advance बाते भी हम करेंगे शुरुवात करें शुरुवात करते हैं अच्छा हाँ एक चीज और कि आप लोग notes बना रहे हैं न क्योंकि notes बनाने बहुत जरूरी हैं बार-बार आप लोग PDF से नहीं पढ़ सकते हैं या computer screen से आप बार-बार नहीं पढ़ सकते हैं notes बनाना बहुत जरूरी हैं क्योंकि अपने notes बनाते थे जब offline त्यारी करते थे अब जमाना digital हो चुका है तो 24 घंटे बच्चा laptop के आगे computer के आगे, phone के आगे बैठा रहता है आँखों में दर्द, सर में दर्द इतना headache हो जाता है समझ पार है मेरी बात मैं क्यों आपको बोल रहा हूँ क्योंकि 20 साल से हम paper और pen का use करते आ रहे है तो हम उस चीज के आदी है उस चीज से हम used to है तो उस चीज पर हम कोई चीज बढ़ते हैं मालो paper पर कोई चीज हम बढ़ते हैं तो हम जल्दी याद होती है क्योंकि हम बच्चपन से उसी चीज को लेके हमें प्रेंट किया गया है समझ में बाद आ रही है मैं क्यों बोल रहा हूँ आपको यह को बाकी आपकी मर्जी है क्या जब offline classes होती थी तो क्या तब बच्चे selection नहीं लेते थे क्या तब बच्चे notes नहीं बनाते थे तब तो नहीं हुआ करता था यह PDF का जबाना तब भी तो बच्चे का मेहनत करते थे ना तो आप भी तो कर सकते हैं यह बस मैं आपके लिए इसलिए बोल रहा हूँ कि आपका थोड़ा सा laptop और computer और phone से थोड़ा सा दिमाग हटे, थोड़ा सा mind हटे क्वाइन समझ में आया, बाकी यह मेरा personal suggestion है, opinion है आपको अच्छा लगे तो follow कीजिए, नहीं अच्छा लगे तो कोई जवर्दस्ती मैं कुछ impose नहीं करता हूँ किसी के उपर, क्योंकि सबके हालात सबकी circumstances, सबकी situation अलग होती है, कोई भी एक बात किसी की भी द्वारा बोली जाती है, जरूरी नहीं है कि वो जो particular बात है, हर बच्चे के लिए applicable हो, ऐसा नहीं है, जरूरी नहीं है हर बच्चे के लिए applicable, कोई एक particular बात नहीं हो सकती है, क्योंकि सबके circumstances, सबकी सोचने की सबके सोचने का तरीका, सारी चीज़े different होती है तो अगर आपको as a teacher मेरी ये बात अच्छी लगती तो इसे definitely implement कीजिए और मुझे बताइए कि benefit हो रहा है नहीं हो रहा है हाँ कि ना चलिए क्योंकि आपको नोकरी लेने के साथ-साथ concepts पढ़ने के साथ-साथ अपनी well-being को भी maintain करना है ऐसा नहीं है कि आप तबियत खराब कर रहे हैं, depressed हो रहे हैं, anxious हो रहे हैं चोब इस घंटे computer कर आगे ऐसे Monday हो रहे हैं नहीं ना थोड़ा सा यार अपने आपको सेहत मन भी रखना है तो इसलिए आपके फाइदे के लिए बोल रहा हूँगा चलो शुरुआत करते हैं शुरुआत करने से पहले क बहुत प्यारा sentence है क्या कहाँ, coffee is more preferable than tea, is there any grammatical mistake in this particular sentence, is there any then feel free to comment down, comment क्या करेंगे live तो चल नहीं रहा है, तो बताइए चलिए चलिए, coffee is more preferable than tea, चलो अगर नहीं समझ में आ रहा है तो इसे deal करने की कोशिश करते हैं, इसका concept सीखते हैं, जो concept है उसका नाम है latent adjectives, हमेटा क English language में बहुत सारे ऐसे words हैं, जो latent और Greek language से लिए गए हैं, तो उसमें से latent language से जो कुछ words लिए गए हैं, जैसे कि junior, senior, inferior, और भी बहुत सारे लिए हैं, सरफ ये नहीं है, ये adjective की category में आते हैं latent वाले, तो इसलिए बढ़ रहे हैं इसे, junior, senior, inferior, superior, prior, prefer, preferable, junior, senior का मतलब तो senior का भी sense देता है, इसका मतलब पहले और ये दोनों word प्रत्मिक्ता देने के लिए use होते हैं, चलो जी वो बात सर समझ में आगे, इनकी खास बात बताओ सर, खास बात जानेंगे, इनकी खास बात क्या है, actual में, ये जितने भी words आपके सामने लिखे हुए हैं, ये अपने समझाने की कोशिश करता हूँ, आपने किसी इंसान को junior कहा, क्या कहा junior, तो automatically सामने वाले इंसान उसको senior हो गया, अगर आप किसी को senior कहने तो automatically कोई junior हो गया, तो अपने आप ही comparison का sense आ रहा है, तो ये सब के सब कौन से degree में होते हैं, comparative degree में, ये पहला point, दूसरा point, मैंने आप आप को बताया था कि comparative degree के बाद हमेशा क्या आता है, हंजी, हमेशा क्या आता है, देना आता है, लेकिन वहाँ पे मैंने आपको कही थी कि आगे चलके मैं exception भी पढ़ेंगे, कभी कभी नहीं भी आता, बोलो, हा नहीं आता तो यहाँ पे competitive degree के बाद रहादा then नहीं आता, तो स्वीट, स्वीटर, स्वीटेस्ट तो उसमें से मैंने एक डिगरी लिखी, एक डिगरी लिखी, स्वीटर यह कौन से डिगरी है, तो आप कहेंगे सर यह comparative डिगरी है, यह से पता लग रहा है, हाँ की ना अगर कोई word अपने आप में comparative है, तो क्या मैं कभी ऐसा कर सकता हूँ, more sweeter, मुझे हाँ ना का जवाब देजिए, आप कहेंगे ने, क्योंकि जब एक बार comparative बना दिया, तो double comparative कैसे बना सकते हैं, यह बात हमने basic में सीख ली है, तो कहने का मतलब comparative degree के पहले more नहीं आता, तो मुझ से किसी भी word के पहले more नहीं आएगा, वहीं दूसरी बात, अगर sweeter के साथ मैं ऐसा लिख दू, most sweeter, तो कि ऐसा जायज होगा कहना, बिल्कुल भी नहीं होगा, क्यों, क्योंकि यह पहले से comparative degree है, वो changed है, अगर वो changed है बाता, तो आप दुबारा कैसे बना रहें, super relative और comparative दोनो नहीं आएगा, most नहीं आएगा, तो गिंते चुनते कि मैंने कितनी बात है की, मैंने कहा, यह सारे के सारे comparative degree, इनके बात then का use ना होगे exception है, to आता है, और ना ही इनके पहले more और ना ही इनके पहले most आता है, logic मैंने आप लोग को दे दिया है, बोलो है, yes or no, चल दे आंगे, यह बाते आपके सामने लिखी हुई है, कि यह सारे words comparative degree में है, इनके बाद two का use होता है, then का नहीं होता, और इनका दुबारा से हम comparative और double superlative नहीं बना सकते, इसी के साथ आपके सामने एक sentence, मैंने कहा कि तनू is two years more senior than me in college, is this sentence grammatically right, no, wrong है कैसे, senior Latin adjective, अपने आपने ही comparative degree, तो then नहीं two आता है, और नहीं उसके पहले more, most होता है, simple बोलेंगे, तनू is two years senior to me in college, दो साल मुझसे senior थी वो college में, sorry है, ठीक है, coffee is more preferable than tea, बहुत simple सी बात है, preferable अपने आप नहीं comparative degree है, तो बेटा उसके बाद then नहीं, क्या आएगा two, और पहले से ही वो comparative का sense देता तो more भी न नहीं आया, पक्की बात है, जोट तनी बोल रहे है, दिल पे हाथ रख के बता दो, बाते समझ में आ रही है, तो इसी के सामने, इसी के साथ आपके सामने एक sentence, Mr. Adwani reached to the parliament, prior to the speaker, बहुत simple सी बात है, prior then नहीं होता, बेटा, prior to होगा, क्यों इनके बाद then नहीं to आता है, I am talking to the most senior employee in this organization, senior अपने आप में ही comparative degree है, नहीं उसके पहले more आता है, नहीं most आता है, तो I am talking to the senior employee in this organization, लेकिन, यहाँ पे एक छोटा सा exception, छोटी सी बात बताना चाहूँगा, आज कल अखबारों में ये शब्द यूज होने लगा है, कि most senior तो नहीं होता है, लेकिन senior most एक term बन सक होता है, क्या, सिर्फ senior most, और किसी के साथ मत लगाएगा inferior most, superior most, ऐसा मत कर दीजेगा, सिर्फ senior के साथ, most जो है, वो पीछे लग सकता है, ठीक है, मतलब उसके आगे वाली side, senior most term होती है, तो most senior तो गलत होगा, मतलब गलती तो आपने पहचाने लिए, I am talking to the senior employee in this organization, या फिर senior most employee, junior के साथ भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन junior के साथ हम use नहीं करते है, senior के साथ ही यह term use होती है, अलग से यह word है, इस concept में squared मत कीजिए, कि सब के साथ आप most लगा दो, ऐसा नहीं करना है, ठीक है, चले, चलो, आगला question, यह हो गया कहा, coffee is more preferable than tea, यह हो गया है, मेरे कासे है, more म आएगा, आगे then में आएगा, to आएगा, यह हमारा हो चुका है, ठीक है, हांजी, चलो, इस वाले में इतना ही जानना था, छोटा सा concept है, बहुत उमीद करते हूं, समझ में आयो, जाला detail में इसमें जाना नहीं है, है इन इतना detail में जाना क्या है, ठीक है, और इसके आगे अ हां, बोलो, क्या नहीं आएगा, चीफर, चीफर, मोर चीफ, मोस्ट चीफ, बताओ फिर क्या आएगा, चलो जी, इस point को सीखने के लिए, हमको जो term सीखनी है, वो है बचे, absolute adjectives, क्या है, absolute adjectives, सर यह, पहले तो बताओ, यह absolute का मतलब क्या होता है, absolute का मतलब होता है, complete, ऐसी कोई चीफ जो अपने आप में पोर्न हो, अपने आप में complete हो, से हम कहते हैं, absolute adjectives, यह जितने भी words हैं, यह सब के सब absolute adjectives हैं, एक छोटी सी बात आपकी information के लिए और बदाना चाहूंगा, absolute adjective जैसा कि मैंने कहा कि अपने आप में ही complete, अपने आप मे ही complete होते हैं, वो हमेशा highest degree of quality को denote करते हैं, अगर वो हमेशा highest degree of quality मलोग सारवधिक गुन को denote करते हैं, किसी चीज का, तो वो कौन से degree में होगा, तो आपको बता है highest degree of quality बटा superlative degree में होते हैं, तो यह जितने भी word आपके सामने लिखे हूँ हैं, यह पहले सही अपने आप मे ही कौन से degree में हैं, superlative degree में हैं, क्योंकि अपने आप में पूर्ण है, complete है, absolute है, eternal, chief, circular, round, triangular, impossible, ideal, universal, unique, supreme, extreme, total, whole, right, wrong, perfect, complete, बाकी सब के मतलब तो पता होगे, eternal का मतलब अगर किसी को नहीं पता था, मैं बता दूँ, eternal का मतलब never ending, जैसे you have eternal problems of money, सब को यह होती है, everybody has eternal problems of money, हा अनत काल तक चलती रही, चलो, तो अच्छा, एक example मैं आपको और देता हूं, बढ़ियाँ वाला, कि यह सबके सब superlative degree में क्यों है, यह अपने आप में पूर्ण क्यों है, example के तोर पे मैंने कहा कि कोई word लेते हैं, चलो impossible, चलो, impossible कहा, अब कोई चीज मैंने कहा कि impossible है, और हम चीजों को बहुत बर exaggerate करते हैं, बड़ा चड़ा करते हैं, अरे बहुत सही चीज है, बहुत सही, खाले भाई, खाले, अरे एक दम बिल्कुल गजब की, बहुत ही सही, करते हैं, यह बहुत सही क्या होता है, सही है, यह यह तो सही है, यह गलत है, यह बहुत सही क्या होत अच्छा एक चीज और जैसे, अब example एक मैं round कलू, round term है, अब मैंने जब कहा दिया कि कोई चीज गोल है, for example, तो यह तो मैंने गोल बनाई नहीं, मैं बता रहा हूँ, कोई चीज मैंने गोल बना दी, तो आप कहरे हो, बहुत गोल है, यह बहुत गोल क्या होता है, गोल तो गो अगर यह superlative है, तो क्या मैं इसके पहले more लगा सकता हूँ, no, क्योंकि जब change कर दिया, तो आप फिर comparative वाला more कैसे लगा सकते हैं, मतलब superlative डिगरी के पहले कभी more नहीं आता, तो यह सारे words भी superlative में है, मतलब इनके पहले भी more नहीं आएगा, पहला point, दूसरा point, क्या most sweet कुछ term कर सकता हूँ, आप बोलोगे सर, यह भी नहीं कर सकते, क्योंकि जब superlative है, तो double superlative आप कैसे बना रहे हैं, तो मतलब इन सारे words के पहले भी क्या नहीं आएगा, most नहीं आएगा, कहने का मतलब किसी भी तरीके से, किसी भी तरीके से इनका दुबारा से comparative वो superlative form नह असान बात है, ठीक है, example की दोर पे, this is the most unique animal that I have ever seen, अब तक का सबसे unique animal है, अरे unique का मतलब सबसे हटके ही होता है न, तो आप उसके पहले most कैसे लगा रहे हैं, और अब तक हम यह sentence use भी करते आए हैं, बहुत बहुत, गलत होता है न, unique, अपने आप में superlative degree, बटा, most नहीं आ words practice करते करते हैं, अपने आप आपको सारे याद हो जाएं, गलक्स से आपने रटने नहीं है, ठीक है, how can divide in India become the most supreme power, supreme को मतलब वैसे ही सर्वेश्रेश्ट होता है, बटा, most नहीं आएगा, जो बटा हुआ इंडिया है, यह supreme power कैसे बन सकता है, समझ में आया, चल दें आगे, चल यह, अगली category तरफ move on करने की कोशिश करते हैं, सवाल देख लो पहले कोई, हाँ, बिलकुल question तो हो गई, नजर डालो भाई जी, बताओ, जी क्या mistake है, पहले question देखना बहुत जरूरी है, बहुत important है, जब हम concept पढ़ते हैं, तो फिर मज़ा आ जाता है, क्यों concept पढ़ने के बाद, फिर हम जब question पर दुबारा आते हैं, तो feel होता रहे है, पहले तो मैं कुछ होरी देख रहा था और अब तो error साफ साफ दिखाई दे रहा है, तो यह feel आना, यह confidence आना अपने आप में बहुत बड़ी चीज है, अरे है या नहीं है, definitely है, confidence का ही सारा game है, अंगरे जी आये ना आये, confidence आना चाहिए हो, जिस दन confidence आ गया, English के साथ साथ बहुत कुछ आ जाएगा life में, ठीक है, बहुत बच्चों में है ही नहीं, अपनी वर्थ समझते ही नहीं कि वो क्या करने के काबिल है, कितनी उनके अंदर काबिलियत है, अपने आपको बहुत नकारते हैं, क शिक्षा बताओ, जो हमें कोई जिन्दिगी इंप्लिमेंट करने चाहिए, तो बस यह कहूँगा, आपको अपने आप से प्यार करें, अपने शरीर के एक पार्ट को, अपने माइंड के हर एक थोट को, हर एक चीज़ को अपनाएं, जैसे हैं आप वैसे हैं, बिल्कुल पर परफेक्ट तो देखो वही वाली बात है, परफेक्ट तो कोई नहीं होता, नोबडी इस परफेक्ट, एवरीबडी हास सम इन परफेक्शन, ठीक है, परफेक्ट तो खुट भी नहीं है, लेकिन जितना है, यू आर एनफ, लिख लो इस बातों कहीं पर, I am not perfect, but I am enough, I am not perfect, but I am enough, जो है, जितना हूँ, बढ़िया है, ठीक है जी, चलो जी, बताओ, बोलो, में स्टेक्ट पता लगी, चलो, इनको फिर डीटेल में सीखते हैं, बहुत अच्छे से, खुदी पता लग देगी आपको क्या रह रहा है, एक्चुल में एक कॉंसेट है, कि as और as के बीच मे term हम use करते है positive degree, कुछ बाते कुछ मैंने काफी टाइम पहले आपको यादो fundamentals में बताई थी, कि मैंने कहा था कि positive degree का use हम तब करते हैं, जब कोई तुलना नहीं होती है, हाँ की न, yes or no, positive degree का use तब करते हैं, जब कोई तुलना नहीं करनी होती, कोई comparison नहीं करना होता, लेकिन म ज़्यान रखिएका, जब as और as के बीच में positive degree आता है, तो वो comparison के लिए ही use होता है, उसका मतलब होता है, उतना ही जितना ही, और इसी तरीके से similarly, जब so और as के बीच में भी positive degree आता है, तो वो भी comparison के लिए use होता है, उतना ही जितना ही, ये दोनों के दोनों same concept है, as positive degree as, so positive इन दोनों का मतलब होता है उतना ही जितना ही और यह comparison के लिए ही use होते हैं पहला point दूसरा point सर अगर दोनों के दोनों comparison के लिए use होते हैं यह as, as और so as तो इस as, as को so as में बदलने की क्या जरूवत थी? बदलने की कोई जरूवत नहीं थी लेकिन इनका use अलग-अलग type के sentences में होता है जैसे as और as का use हम करते हैं affirmative sentences में, affirmative अधर सकारात्मक sentences में और so as का हम use करते हैं नकारात्मक मतलब negative sentences में और जब हमें उतना ही जितना ही का sense देना हो जैसे example के तोर पे मैंने कहा कि Tina is as tall as तनू, Tina उतनी ही tall है जितनी की तनूं tall है तो उतना ही जितना ही तो as और as आया और बीच में बिटा कौन से डिगरी? पॉजिटिव डिगरी, अगर मैं यहां बोलूँ को taller तो गलत हो जाएगा कि तनू is as taller as, sorry, Tina is as taller as तनू, तो गलत हो जाएगा बटा वो पॉजिटिव डिगरी नहीं, कौन से डिगरी आती है, पॉजिटिव डिगरी आती है, तो तनू is not, Tina is not so tall as तनू, पॉइन समझ में आया, इतना ही है बस, इतना ही है, अब आप देखो, एक भी नेगेटिव हो, नेगेटिव तो यहां है नहीं, नेगेटिव है नहीं, तो as, as आना चाहिए है, और बीच में आपका positive आना चाहिए, तो वहार रखा है, the cost of the new machines is likely to be as I has 10 times the existing ones, जितना अभी है उसका 10 गुना जादा, ठीक है, नहीं machines का cost he walked as fast as he could, so that he would not miss the train to work, जितनी तेज दोड तका था, दोड़ा, किस लिए, so that he would not miss the train to work, train को miss ना कर दे, तो as, और बिटा as, बीच में कौन से डिगरी, positive डिगरी, so you need to write fast over here, is my point clear, yes or no, बूलो हां, चलो, I answered the questions as best as I could, तो as, और as के बीच में आपकी, हाँ, कौन से डिगरी, positive डिगरी, क्या बनेगा, I answered the questions as good as I could, ठीक है, चल दें आगे, चलो इसमें बताओ, फिर यह सवाल था, आपके सामने स्क्रीन पे था, क्या खुद बता रहा है कि मेरे अंदर ये गलती है, मिनाक्षी's performance in the film was better than Sangeeta's, but not so better as Maduri, बिल्कुल ध्यान से समझेगा, जो मिनाक्षी की performance है, कहाँ पे फिल्म के अंदर, वो बहतर थी किस से, Sangeeta की performance है, यहाँ पे performance शब्द लिखा होना चाहिए था, Sangeeta's के बाद, लेकिन वो लिखा नहीं है, क्योंकि वो understood है, याद कर एक pronoun में भी ऐसा question आया था, मैंने का अधा understood होता है, क्योंकि performance, performance repeat हो जाएगा, ठीक है, performance एक noun होता है, noun की repetition हो जाएगी, repetition ना वो हटाने के लिए ही, यहाँ पर संगीता लिख दिया, कि मिनाक्षी की performance है, film के अंदर बहतर है, वो संगीता की performance है, ठीक है, लेकिन, not so better as Maduri, लेकिन उतनी बहतर नहीं है, जितन ही, जितना ही, पहला बात, पहली बात, क्या note लिखा है, आपने का, जी सर, so raise आएगा, आपने का, जी सर, बीच में कौन से degree आएगी, positive degree क्या बनेगा, good, और यहाँ पर सही लिखा, हाँ जी सर, यहाँ देन था, तो यहाँ comparative degree सही लिखा हुआ है, point समझ में आया या नहीं आ बात है, चल दें आगे, सारी बाते clear हो रही है, laptop की battery बंद हो गया, भी बंद हो जाएगा, यह, दो चार question इसके पड़े है, फड़ा फड़ देख लो, आजो, these days job opportunities are not as better as they used to be in the early 70s, बहुत असान है, क्या दिखाई देरा, as, और क्या दिखाई देरा, as, तो बिटा यहाँ as नहीं, क्या आएगा, so आएगा, और यह better नहीं होगा, हंजी बिटा, क्या होगा, good होगा, तो these days job opportunities are not so good as they used to be in the early 70s, तो चलिए, तो चलिए, अब बढ़ते हैं अपनी अगली category की तरफ, अगली जो category है, उसको देखने से पहले question पे एक बार नजर डाल दीजे, और मुझे बताईए कि दोनों sentences के अंदर आपको क्या mistake दिखाई दे रही है, ये दो sentences आपके सामने, आपके screen के ओपर logically मुझे बताना है कि सर इसके अंदर ये error है, क्योंकि देखो, अंदर से feeling आना एक अलग चीज होती है, लेकिन हमें concept पता होना वो अलग चीज होती है, जिससे कि हमा इसे नहीं है, acceptable ही नहीं है वो चीज, ठीक है, negative marking नहीं, तो वीडियो को pause कर लीजी और देख लीजी चलिए, उमीद करता हूँ कि आपने इन पर नजर डाल ली होगी, चलिए अब इनको basic से deal करने की कोशिश करते हैं, ऐसे type के questions को गरने के लिए आपको जो concepts चाहिए, उस concept क नाम है, parallel increase और parallel decrease, सबसे पहलो तो इसे समझेंगे, parallel increase और parallel decrease है क्या, पहली बात तो मुझे बताएंगे, ये जो word आपके सामने लिखा हुआ है, parallel इसका मतलब क्या होता है, तो आप कहेंगे, सर ये तो बहुत असान है, इसका मतलब होता है, समानांतर, या कोई चीज बराबर हो रही है, वो parallel ही हो रही है, हाँ, की ना, सबको बदा है, मैंने का कोई एक चीज हो रही है, साथ साथ दूसरी चीज भी हो रही है, तो ये दोनों चीज ये parallel ही हो रही है, clear है, अब उसके आगे लिखा है, parallel increase, increase का मतलब बढ़ना और decrease का मतलब घटना, तो ये क्या है, actual में कभी कभी ऐसा होता कि कोई एक चीज increase हो रही है तो साथ साथ उसके दूसरी चीज भी increase हो रही होती है इसको बोलते है parallel increase होना या फिर कि कोई एक चीज decrease हो रही है साथ साथ उसके दूसरी चीज भी decrease हो रही है तो इसे बोलते है parallel decrease होना या फिर कोई एक चीज increase हो रही है और साथ साथ उसके दूसरे चीज़ decrease हो रही है इदर से ये increase हो रही है तो इसे बोलते हैं parallel increase और decrease तो इस तरीके के जब concepts आते हैं तो हम इस structure का use करते हैं कौन से structure का पहले यूज़ करते हैं बिटा दा फिर यूज़ करते हैं comparative degree फिर यूज़ करते हैं subject और after that हम यूज़ करते हैं verb अब अगर ऐसी कोई बात होती है जिसमें कुछ parallel increase होना है या decrease होना है या increase decrease होना है तो हमेशा यही structure follow होगा और दो बार follow होगा कितनी बार दो बार क्यों क्यों क्योंकि दो चीज़े decrease या increase हो रही होती है तो कम से कम दो चीज़े तो होनी चाहिए तभी तो एक दूसरे के parallel होगा तो यह structure दो बार use होता है और किसी भी तरीके से structure को आपने maintain रखना है इस type के sentences में sir इन sentences को थोड़ा सा और explain करो हमको समझ में यह आई आना शायद ऐसा doubt होगा तो होगा चलो मैं आपको और explain करता हूं example की दूरत में मैंने कहा कि जितना हम उपर की तरफ जाते हैं उतना हमें ठंडा फील होता है क्या कहां जितना हम उपर की तरफ यह जाते हैं उतना में बड़ा होता जा रहा हूं उतना लाइफ में खुश होता बोलो, जितना मैं उसे मनाने की कोशिश करता हूँ, उतना मैं उसे root जाती है तो उमीद करता हूँ कि मेरा point आप लोगों समझ में आ गया होगा कि parallel increase और decrease किस type के sentences होते हैं और उनमें ये structure आपको किसी भी तरीके से maintain रखना है तो गड़बर हो जाएगी, कैसे example के तोर पर आपके सामने एक sentence है The higher we go, cooler we feel तो देखते ही आपको बड़ा लग जाएगा, जितना हम उपर की तरफ जाते हैं उतना हम धंड़ा फील करते हैं, ये तो parallel increase, decrease वाला है चलो एक बार एक काम करते हैं, चक कर लेते हैं पहले दा आया, हंजी दा आया, उसके बाद comparative degree आई, हंजी comparative degree आई फिर आपका subject आया, हंजी subject आया, और फिर आपका verb आया, हंजी verb आया और ये structure दोनों जगह होना थी है, यहाँ पे भी और वहाँ पे भी, क्या आगे दा है, नहीं है तो भईया comparative degree के पहले दाल लेगाना था अब आया आपका comparative degree फिर आया subject और verb subject और verb आपका आया point समझ में आया तो distort नहीं करना है पूरा maintain करना है the higher we go the cooler field कभी-कभी वो क्या करता है verb को इधर ले आएगा subject को उधर ले जाएगा कभी यहां से दा हटा देगा कभी वहां से दा हटा देगा कभी इस वाली verb को इधर ले आएगा subject को उधर ले जाएगा कभी इस comparative को positive में लिख देगा superlative में लिख देगा कभी इसको change कर देगा आपने maintain रखना है yes or no चलें the older I get the happier I am am I सही है गलत है the plus comparative degree plus subject plus verb यहां तक तो सही है the plus comparative degree plus subject plus verb होना था जबकि यहां पर पहले verb है फिर subject है तो I am होना चाहिए उमीद करता हूँ कि basic जो आपको sentences है वो समझ में आगे अब आप खुद करके देखिए मुझे बताइए कि आपको समझ में आएं या नहीं आएं आपके सामने एक question the more I study the less I learn इस sentence में क्या mistake है the more I study the less I learn इस sentence में क्या mistake है चलो एक काम करते है चक करते है पहले दा है comparative degree है कैसे पता लगा हमको पता है कि much होती है positive degree more होती है comparative degree और most होती है superlative degree much more most तो दा plus comparative degree plus subject और plus verb मतलब यहां तक तो structure maintained है आगे चलते है क्या दा लिखा है हाज जी लिखा है comparative degree है क्या यह comparative degree है या नहीं है बताओ मुझे सभी students चलो नहीं पता तो मैं बता देता हूँ अभी पहले ही बताया था आज की class के अंदर ही मतलब इसी वीडियो के अंदर ही little less lesser और least याद होगा positive degree comparative degree superlative degree positive degree comparative degree और superlative degree तो दा आया और comparative degree आने चाहिए हंजी less आया हुआ है बिल्कुल सही है क्या दिक्कत है है यहाँ पर आगे subject आया हुआ है और आगे वह आई हूँ है definitely मतलब यहाँ पर भी maintained है तो उसमें कोई गलती नहीं है लेकिन एक आदे के mind में आ रहा होगा सर lesser भी तो comparative degree होती है तो क्या वो भी लिख सकते थे नहीं लिख सकते वहाँ less ही आयेगा सर उसके बीचे क्या कारण है उसके बीचे कारण यह है कि lesser शब्द हम generally तब यूज करते हैं जब उसके बाद off का use हो most of the time हम तब यूज करते हैं जब उसके बाद off का use हो हाला कि इसमें भी exception है लेकिन यह off के साथ generally use किया जाता है अगर मैं competitive examination के point review से देखूं तो तो क्या कहा अब ये बताएंगे ये लिखा हुआ सही है गलत है less और lesser का भी हम नहीं जाने वो बाद की बात है पहले लिखा हुआ सही बताएंगे सही है गलत है the comparative degree subject or verb the comparative degree subject or verb क्योंकि less be comparative degree होती है समझ में आया एक काम करते हैं एक और देखते हैं इसमें तो no error था आज इसमें बताएए the more I meditate the more calm I get यह वही questions है जो मैंने सबसे पहले आपको दिखाए थे the more I meditate the more calm I get the more I meditate जितना मैं ध्यान लगाता हूं उतना मैं शान्त हो जाता हूं तो विजो को पोज कर लीजे और मुझे बताएए कि इसके अंदर क्या सही चीज होनी चाहिए चलिए उमीद करता हूँ कि आपने देख लिया होगा, आज़े यह चेक करते हैं, पहले दा आया, हजी आया, more कौन सी जिगरी है, comparative degree, फिर subject और ध्यान लगाना, meditate, यह एक verb है, yes or no, ठीक है जागे जालते है, दा आया, आया, अब आगे comparative degree आई, आई, लेकिन यह अकेला नहीं आए, ब इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है, शान्त, yes or no, और यह एक adjective होता है, क्या होता है, adjective, और इसकी जो pronunciation होती है, वो होती है, calm, ठीक है, यह L silent होता है, calm, क्या बोलते है, calm, c-a-l-m, calm, ठीक है, मुझे बताएंगे, यह जो calm है, आपने इसे एक ही बारी में बोल दिय तो क्या यह one syllable हुआ यह नहीं हुआ, definitely हुआ, अगर यह one syllable हुआ, तो इसका comparative और superlative कैसे बनेगा, calm, calmer, calmest, यह थोड़ी बनेगा, calm, more calm, most calm, point समझ में आ रहा है, क्या बोल रहा हूँ, यहाँ पे यह जो adjective लिखा हुआ था, बच्चे, यह one syllable का adjective था, comparative degree की requirement थी, और comparative degree यह लेकिन more काम कर दिये, जबकि काम की comparative degree कामर और कामस्ट बनती है, तो इसलिए यहाँ पे comparative degree था पूरा, लेकिन वो गलत था, क्या होना चाहिए, कामर, फिर subject आया, फिर verb आया, point समझ में आया, da plus comparative degree plus subject plus verb, da plus comparative degree, comparative degree थी, लेकिन गलत लिखी हुई थी, उसकी जगा मैं सही comparative degree लिखी, फिर subject और फिर verb, उमीद करता हूँ, मेरा point आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और बताओगे, चलो इसमें बताओ फिर, the more dangerous is it, more I like it, बहुत असान है, वीडियो को post करके पहले खुद करो, अब आजो देखो यहाँ पे, da plus comparative degree, अब more अकेला नहीं है, dangerous भी साथ म में आया हुआ, ध्यान से देखो, क्योंकि जब more अकेला होता है, तब तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी, यहाँ अकेला था, subject से पहले, अभी more के साथ यहाँ और कुछ नहीं है, लेकिन यहाँ तो dangerous एकोईटम आई हुए है, मतलब अभी यह जो dangerous है, आपको पता है ना, से दा आना चाहिए, जबकि यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है, और अब comparative degree, अब देखो, खाली more है, much more, most more comparative degree होती है, और कुछ होता तो फिर हम guess करते, कुछ और देखते, लेकिन खाली more है, तो अपने को पता, यह comparative degree है, फिर subject और सर्वर्ब है, क्या दिक्कत है, सही लिखा ह दा प्लस comparative degree प्लस subject प्लस वर्ब, दा प्लस comparative degree प्लस subject प्लस वर्ब, उमीद करता हूँ, मेरा point आप लोगों समझ में आ रहा होगा, यह question बहुत ही प्यारा question है, बहुत भैतरी इन question है, वीडियो को pose करो, खुद बताओ पहले हैं न, चलो, उमीद करता हूँ कि वीडियो को आ बहुत अच्छे से जानते हैं कि जितना जल्दी आप करेंगे, उतना आपके लिए बहतर होगा, आपको एक बात पता है न, कि parallel increase और parallel decrease हमेशा वहीं पे apply होगी, जब actual में कोई parallel increase या parallel decrease हो रहा होगा, समनांतर दो चीज़े बढ़ रही होगी, या घट रही होगी, आप बढ़ियां तरीके से जानते हैं कि जितना आप जल्दी करेंगे, उतना आपके लिए बहतर होगा, तो बताओ मुझे, इन दो के बीच में वो relation दिखाई दे रहा है, या इन दो के बीच में दिखाई दे रहा है, कि आप ये बात बहुत अच्छे से जानते हैं कि जितना तो अब बताओ, यहां पे है वो वाला concept जो लगना है, इधर नहीं लगना है, कुछ बच्चे इसको देखके यहां चेंज कर रहे हैं, दा बेटर वगएरा कर रहे हैं, यहां कुछ नहीं होगा, यहां होगा, अब देखो, अगर यहां होगा, तो दा आया, हान जी आया, comparative degree डेफिनेटली सून, सूनर, सूनेस्ट, सब्जेक्ट आया, वर्ब आया, आया, लेकिन आगे दा नहीं आया, आगे दा नहीं आया, तो पहले लगाओ दा, उसके बाद comparative degree, good, better, best, comparative है, हान जी है, लेकिन अब subject चाहिए था, और फिर वर्ब चाहिए थी, तो it is होना चाहिए अब हो गया सही, समझ में आया, you know it better, the sooner you do, the better it is for you, the sooner you do, the better it is for you, उमीद करता हूँ कि समझ में बहुत बढ़ियां questions है, अगर आपने इसका answer पहले दे रिया था तो बहुत बढ़ियां बात है, मैं तो सीख रहे हो आप लोग, चलिए जी, next category तरफ move on करने की कोशिश करते ह यहां तक की उमीद करता हूँ कि report आपकी बढ़ियां होंगी, चीजे समझ में आ रही होंगी, ठीक है जी, चले, तो questions पर पहले नजर डालने है, अगली category की, आज़ेए, पहले questions पर ही नजर डालते हैं, इसके sell खतम हो रहे हैं क्या, कोई बात नहीं, आज़ेए, चलिए, त तनू is as tall as any girl in the class, तनू is taller than, तनू is taller than any girl in the class, और अगला है तनू की बोल रहे हैं, तनू है, तनू भी नहीं है, तनू, चलिए, चलो, ऐसे तनू नाम आते हैं, आपके जीब क्यों लड़ खड़ाने लगती है, आपके जुबां क्यों जीब क्यों लड़ खड़ाने लगती है, नहीं, ऐसे कोई बात नहीं, बाकि आप लोग जादे समझदार है, तनू is as tall as any boy in the class, ठीक है, इन तीनों sentences में कोई गलती किसी भी तरीक चलो मैं समझाता हूँ आपको, कि क्या गलती हैं, क्या नहीं है, पहले दो sentences में any other girl और any other girl होगा, और नीचे वाले sentence एकदम सही लिखा हुआ है, अब ये क्या है, क्या नहीं है, इसे detail में सीखने की कोशिश करेंगे, बड़े प्यार से, ठीक है, आज़ो चलो, पहले sentence को क्लास की कोई भी लड़की, क्योंकि as tall as का मतलब क्या होता है, उतना ही जितना ही, तो आप कहेंगे सब टनू उतनी ही टोल है, जितनी की क्लास की कोई भी लड़की, ठीक है, ये कहेंगे, कहेंगे, आजो, यहां देखो, सामने देखो, मैंने मालो यहां पे बनाई एक क्लास बोलू हाँ बनाई ठीक है ये एक लड़की ये दूसरी ये तीसरी ये चौथी ये पाँचवी और ये छटी ये छे लड़किया है क्लास के अंदर और ये जो सबसे पहले नंबर पे है जो सबसे सुन्दर है ये वाली ये कौन है हाँ जी ये एक दम बिल्कुल ब्यूटिफुल्स की लड़की कौन है ये ये तनू है ठीक है अब मैंने क्या कहा इस सेंटेंस का मीनिंग यहाँ पर इंप्लिमेंट कीजिए इस सेंटेंस का मतलब है कि तनू उतनी ही टॉल है जितनी की क्लास की कोई भी लड़की ये बात हमने कब कई होगी जब हमने कंपरेजन करके देखा होगा पहले तनू का इस से कंपरेजन किया होगा तो तनू उतनी ही टॉल है जितनी की ये फिर तनू का इस से कंपरेजन किया होगा तो तनू उतनी ही टॉल है जितनी की ये अब उस कोई भी लड़की में तनू खुद भी तो लड़की है, मेरी बात समाइब ना, तनू खुद भी तो लड़की है, कहने का मतलब जब तनू का कमपाईजन हमने इससे किया, इससे किया, इससे, इससे उसने बोला, any girl क्याने का मतलब tamu का composition focus ТaNu से भी हो गया तो क्योंकि उसने कोई भी लड़की बोला हुआ और ऐसा कैसे हो सकता है तनू का complaint ना? तनू काаз map बागी दूसी लड़के यू सकता है खुद का कुईस इू सकता है तो point यह है कि किसी एक चीज का comparison खुद से ही ना हो जाए उसको बाकी group से अलग करने के लिए generally हम other का use करते हैं किसका use करते है other का कि बाकी दूसरी लड़कियों से उतनी ही tall है जितनी की ये है ये बोलना था और ये जो concept होता है ये हमेशा positive degree में और comparative degree में ही supplement होता है सूपरलेटिव में नहीं होता है यह यह उता है वो बात में पढ़ेंगे लेकिन इस बात को दूबारा समझेंगे जब कभी भी positive degree लिखी हो या competitive degree लिखी हो हो और किसी एक चीज का comparison इसी की अलग करने के लिए other का use करते हैं point समझ में आया दुबारा बताऊं दुबारा बताताऊं छोड़ दो सारी बाते अभी इसको भी repeat करूँगा ये बहुत important concept है बहुत ज़्यादा important है class के अंदर ये एक class थी 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 लड़कियां थी पहले नंबर वाली ये तनू थी मैंने कहा कि तनू उतनी ही टॉल है जितने की class की कोई भी लड़की है कोई भी लड़की में ये भी लड़की है ये भी है ये भी है ये भी है इन सबसे तुलना तो हो रही है कोई भी लड़की में तनू भी एक लड़की है कहने का मतलब सब के अलावात साथ साथ तनू की तनू से भी तुलना होगी जब कि नहीं हो सकते हैं बोलना ये था कि तनू उतनी ही टॉल है जितने की क्लास की दूसरी लड़किया, समझ में आई बात, कहने का मतलब तनू को गुरूप से अलग करना था, तो मैं वही समझाना चाहरा हूँ, क्योंकि सेम सेम होगी थी, लड़की लड़की लिख दिया था हमने, तो मैं वही समझ करते हैं, पहला पॉइंट समझ में आया है, आजो एक काम करते हैं, यहाँ पर आजो, और एक्जामिनेशन में यहाँ पर ही और शी लिखके देगा, किसी का नाम नहीं लिखके देगा, क्योंकि क्या पता कि कोई नाम ऐसा हो, जो लड़कों के लिए भी यूज होता हो, ठीक का सबसे important concept है, यह बहुत बड़ा concept है, इसके अलावा जो इसके बाद आएगा, वो भी बहुत important है, बिल्कुल प्यार से समझो आप, ठीक है, आओ, तनू थी, एक लड़की, दो लड़की, तीन, चार और पांच, पहले वली तनू, ठीक है, मैंने कहा, तनू, क्लास के किसी लड़की से ज़्यादा टॉल है, यह बाद हमने कप कई होगी, जब तुलना कर ली होगी, तो जब हमने तनू की इस से तुलना की होगी, तो तनू ज़्यादा टॉल निकली होगी, फिर इस से की, फिर इस से की, तनू ज़्यादा टॉल निकली होगी, उसने बोला, एनी गर था positive और comparative degree में जब किसी एक चीज या एक इंसान का comparison उसी की तरह की same category से हो जाए तो same same का comparison ना हो जाए उसको अलग करने के लिए हम किसका use करते हैं other का use करते हैं point समझ में आया लेकिन अब आजाओ नीच उसने बोला कि तनु उतनी ही टोल है जितने की class का कोई भी लड़का अब आप मताओ पहले मुझे degree कौन सी है positive degree है क्योंकि as और as के बीच में positive degree आती है यह competitive degree है यह फिर as और as के बीच में positive degree दिखाई दे रही है आपको तो तनु का comparison लड़की का किस से हो रहा है लड़के से हो रहा है अब तो अलग अलग है कि अपने आप में अलग है तो फिर other का use क्यों करना अधर तब करते हैं जब same same हो तो other का use करना है same नहीं है तो other का use नहीं करना है बहुत simple सी बात है समझ में आया रूको एक काम करो आजो question देखते है question से पहले जो लिखा हुआ उसको देखो when one thing is compared with another of the same kind जब किसी एक चीज का comparison उसी की तरह की same kind से करते हैं तो other का use करते हैं positive और comparative degree वाले sentences में superlative वाले में नहीं करते हैं क्यों नहीं करते हैं वो बाद में पहले इसी की बात करते हैं आपके सामने एक sentence Nile is longer than any river in the world Nile या Neil कैलो हिंदी में Nile is longer than any river in the world सबसे पहली बाद degree check करनी होती है ऐसे question के अंदर बहुत असान question आप असानी से कर लेंगे सबसे पहली बाद degree check करते हैं क्या ये longer than कौन से degree आपको दिखाई दे रही है comparative degree हा कि ना क्या Nile या Neil एक नदी है नदी है नदी का comparison नदी से हो रहा है हांजी definitely हो रहा है नदी का comparison नदी से हो रहा है कहा की नदी से world की नदी से क्या जो Nile है world में आती है हंजी आती है तो क्या same same नहीं हो गया same हो गया same हो गया तो फिर अलग नहीं करेंगे क्या बोलेंगे Nile is longer than any other river in the world समझ में Finnimizi कर रहे हैं और world की नदी से कर रहे है वर्ल्ड में नाइल भी आती, आती तो सेम सेम का होगा ना, सेम को फिर अलग करना पड़ेगा, अधर आएगा, लेकिन वही दूसरी तरफ अभी सेंचेंस को देखो, कौन से डिगरी आपने कहा सर कंपारेटिव डिगरी है, मैंने कहा कंपारेजन हो रहा है किसका नाइल का किस के साथ, रिवर के साथ, नदी है, नदी है, नदी है, अभी तक तो आपको लगेगा सेम है, लेकिन आगे बिटक क्या लिखा, इन इंडिया, क्या लिखा, इन इंडिया, अब मुझे बताओ, उसने बोला, नाइल जो है, इंडिया की किसी भी रिवर से ज़्यादा गाउमर ह तो मुझे बताओ क्या India की दिवन्ज में नाईल आती है हां या ना आप बोलोगे no अगर नहीं आती है तो same है या अलग है अलग है अलग है already तो फिर other का use नहीं करना जब same same हो तब अधर लगाना है क्योंकि same same का comparison नहीं हो सकता उसको अलग करना पड़े है कि कोई भी राइटर इस दुनिया में उतना फेमस नहीं है उतना प्रसिद नहीं है जितने की हमारे शेक्स्पियर भाईया अब बताओ जी क्या होना चाहिए वीडियो को पोज करो, रुको, सोचो, जो मर्जी करो आंसर बताओ देखो, आंसर बताने के लिए सबसे पहले बटर डिगरी चेक करते हैं, एज, फेमस, एज, कौन सी डिगरी, पॉजिटिव क्योंकि, एज और एज की बीच में पॉजिटिव डिगरी ही आती है कमपैजन हो रहा है, राइटर का किस के साथ, शेक्सपीर के साथ, शेक्सपीर क्या है, राइटर ही है न, अरे डांसर थोड़ी है, राइटर है न, तो राइटर का कमपैजन राइटर से कर रहे हैं, और कहां के राइटर से, वर्ल्ड के राइटर से, क्या पूरे वर्ल्ड म सोझ में या नहीं आया अब इसको देख़ लो एक बार कि नौधार राइटरेंगा इंडिया में आता है नहीं आता सेम हो गया या अलग हो गया जब अब मैं उमीद करता हूँ कि आपको point समझ में आ गई होंगे, अब जानो कि superlative degree में other वैसे भी नहीं आता है, यह जो concept था ना, same same वाला, यह हम बस positive or competitive degree में करते हैं, superlative में नहीं करते हैं, क्योंकि superlative में पहले ही सबसे अलग होता है, the tallest, the most beautiful, वो पहले ही सबसे अलग है, तो superlative degree में other का use करना ही नहीं है, same हो चा कुछ हो, other नहीं आएगा, क्या होता है, अगर any लिखा दिखाई दे, तो उसके बाद हम use करते हैं, singular noun, अगर all लिखा दिखाई दे, तो उसके बाद हम use करते हैं, बिटा plural noun, जैसे कि यहाँ पर पूल है, राहूल is the tallest of all his brothers, समझ में आया है, all his brothers, तो all है, तो आपका plural noun, अगर any होता, तो हम brother करते हैं, समझ में आया, पकी बात है, तब singular नहीं कर सकते हैं, तो आप किसी भी question में कर सकते हैं, यह, जैसे पीछे मैंने आपको दिखाया, नाइल is longer than any river, आप यहाँ all भी लिख सकते हैं, तो all rivers हो जाएगा बस, यह simple से चीज़ बतानी है, दोनों चीज़े same होती है, any है तो singular, all है तो plural, clear, चले, पका, आओ इसी के mislaneous questions देखते हैं, उमीद करता हूँ, अब आप तयार होंगे, बिलकुल अपने ek47 कह रहा हूँ, ek47 निकाल लीजी, यह ek47 कौन सी है, कोई बात, नहीं आजो, कभी-कभी क्या होता है न, जुबान लड़ खळाती है, तो जो बड़े-बड़े भारी-भारी शब्दों का जो वजन होता है न, वो फीका पड़ता है, ek47 बहुत बढ़ी बात है, हम मैंने बुलिया, ek47, यह एकी, ऐसा लगा है, जैसे छोटे बच्चे होते हैं, पानी वाली बंदूप लेके घूमते हैं, ऐसे पिछकारी मारते हैं, तो वही ऐसे लग रही है, होली पे लेके घूमते हैं, चलो आजो, miscellaneous, करें questions, सांची बताएंगे क्या है, निकाल लो अपनी ek47, चलाओ गो लिया, the population of Tokyo is greater than that of any other town in the world, अच्छा हर question पर वीडियो pause करते चलो और answer बताते चलो, ठीक है, चलाओ, the population of Tokyo is greater than that of any other town in the world, सबसे पहले तो क्या गाम करना होता है, degree चेक करनी है, तो आपने चेक किया, greater than मतलब कुण से degree, comparative degree, हाँ की ना, comparison किसकी हो रही है, comparison हो रही है, Tokyo की population की, किसके साथ हो रही है, किसी भी town के population के साथ, that of का मतलब यहाँ population हो फी है, ठीक है, the population of Tokyo is greater than the population of any other town, वो population, population repeat नहीं किया हुआ है, क्योंकि noun बार बार जब repeat होता है, तो उससे न, आपकी beauty चली जाती है, तो यह that of का मतलब population ही है, ध्या कि जो population है, वो greater है, जादा है, किसी भी town की population से, world में, तो मतलब comparison हो रहा है, population का, किसी भी town के, Tokyo के, ठीक है, Tokyo और किसी भी town के, सबसे पहले तो मुझे बताओ, कि degree कौन सी है, comparative, हाँ कि न, और comparison किसका हो रहा है, Tokyo की population का, किसी भी town के population से, अगर main-main मिन मुद्दा देखू, main- और world के किसी भी town की बात कर रहे है, मुझे बताओ, क्या, world के किसी भी town में, Tokyo आता है, नहीं आता, और उसकी population आती है, definitely आती है, मतलब यहाँ पे same-same comparison हो रहा है, same-same हो रहा है, आपको यहाँ पे other use, other use हुआ हुआ है, other use हुआ है, to no error है, no error, दुबारा बताओ, दुबार डिगरी है, world में, किसी भी town की जो population है, Tokyo की population उनसे जादा है, ठीक है, तो कहने का मतलब, Tokyo और town, world के अंदर ही है, हां कि ना, Tokyo, world का ही तो town है, same-same तो हो गया, same-same हो गया, तो इसलिए हमने यहाँ पे other का use किया, मतलब नहीं हो रहा है, point समझ में आया है, नहीं आया, हरी परसाद, डिगरी चक करेंगे, as, और as, हां बिटा, कौन से डिगरी, positive डिगरी, हां कि ना, positive डिगरी है, इसके अंदर, हां जी, definitely है, तो जी, अब क्या करें, किसका हो रहा है, no trader in this town, कोई भी ट्रेडर इस टाउन में, उतना honest और sincere नहीं है, जितने की हरी परसाद, तो ह कहने का मतलब, trader का comparison, trader से हो रहा है, हां कि ना, same same का हो रहा है, same same का हो रहा है, तो मतलब, आपको other का use करना पड़ेगा, यहां पर other आएगा, और एक बात हो, ध्यान रखेगा, no के बाद, हमेशा similar noun आता है, no boy, no girl, no student, no teacher, no trader होना चाहिए, यह साथ में, ठीक है, no other trader in this town is as honest and sincere as Shri Hari Parasad, उमीद करता हूँ कि मेरे points आप लोगो समझ में आ रहे होंगे, पक्की बात है न, चलो, इसमें बताओ, चलो, वीडियो को पोस करके, बताओ, बताओ, जल्दी बताओ, All of you will agree with me that no problem faced by our society is as grave and intractable as this problem is, हंजी, क्या report है, फड़ा फट फड़ा फट बताओंगी, चलो, ठेक है, मैं समझा दता हूँ आपको, यहां देखेंगे, हर कोई agree करेगा मेरे साथ, कि कोई भी problem, जो हमाई society face करती है, वो उतनी serious और उतनी unmanageable नहीं है, जितनी की यह वाली problem है, ठेक है, इंट्रक्टेबल का मतलब unmanageable, uncontrollable, ठेक है, अब मुझे बताओ, कि एक बात degree कुन से है, degree, तो as और as के बीच में बिटा positive degree, कंभाई दन किसका हो रहा है, society के द्वारा face की जाने वाली problem का किस से हो रहा है, इस problem से, same same का होगे, नहीं होगे, same का होगे तो फिर अदर आएगा नहीं होगे, definitely आएगा, बोल दिज़ा क्या आएगा, no other problem faced by our society is as grave and indeclable as this problem is, ठीक है जी, आजो, there is no argument against the fact that humans are the most intelligent of all other species, सोचने की जरूरती नहीं है, उसने बोला most intelligent, most intelligent बोला तो बटा अदर आएगा ही नहीं, और देखो, अब और लिखा हुए तो species आया हुआ, species तो species ही रहता है, ठीक है, चलो, आओ, अगला question देखें, अगला देखते है, no method of making other people agree to your viewpoint is as effective as this method, क्याने का मतलब method और method का comparison हो रहा है, कि कोई भी method इतना effective नहीं है, किसी को viewpoint से agree करवाने का जितना की ये वला है, तो method method same है, तो फिर आपको other लगाना पड़ेगा, no other method होगा, हाँ, की न, definitely, आज हो, चलो, वीडियो को post करो, फ़र फट बताओ, बोलो, It is a well-known fact that leopard is faster than all animals, कौन से degree है, comparative degree, comparison किस का हो रहा है, leopard का किस से, animal से हो रहा है, थ्यान रखेएगा, आप कभी सोच रहे हो, सर, comparative degree तो 2 के लिए आता है, तो इतने सारे animals होगे, तो यहाँ पर comparative degree कैसे आ गया, actual में जब comparison करेंगे, तो एक-एक animal की साथ ही करेंगे, leopard का पहले आप मान लोग, elephant के साथ कर रहे हैं, leopard का फिर dog के साथ कर रहे हैं, leopard का फिर आप जिराफ के साथ कर रहे हैं, एक-एक करके comparison कर रहे है, मतलब दो-दो items को उठा रहे है points, comparison, तो हो रहा है बहुत सारों में, लेकिन आप ये देखो पहले leopard का इससे, फिर leopard का इससे, फिर leopard का उससे तो दो के बीच में तो है generally comparison, हांगे न, point वो नहीं है लेकिन, point क्या है, कि जो concept सिखाया है, वो implement करना है अभी ठीक है, miscellaneous तो बात कीजीजे है, अभी जो सिखा रहे है पहले उससे implement करो, competitive degree है, definitely है, leopard का comparison animals से हो रहा है, हांजी हो रहा है, same है, क्या all animals में leopard पड़ आता है या नहीं आता, definitely आता है, अगर आता है तो बटा यहां पर फिर other use करना पड़ेगा न, same same हो गया न, पक्का, 100%, चलने आगे, इसमें बता दो of other all my neighbors, he is the kindest and most considerate, अरे यार सोचने की जरुवत नहीं है kindness का मतलब superlative degree, तो फिर अधर आएगा ही नहीं, point समझ में आया, चल दें आगे, और देखेंगे, आज ओ जी, और questions देखते हैं, और questions देखते हैं, तो फिर यहां पर हमारे questions खतम होते हैं, इस category के, यह जो category थी सबसे important थी, उमीद करता हूँ, उमीद करता हूँ कि सारे points आपको basic से लेखें, advance तक cover हो गए होगे, ठीक है जी, फिर भी कुछ नहीं समझ में आया है, तो वीडियो को एक बार दुबारा से देख लीजेगा, आपको समझ में आ जाएगा, अब बात करते हैं, अगली category को, और यह वाली category है, जो पढ़ने जा रहे हैं, यह वाली category और जो अभी हम मैंने करवाई, वह वाली, यह दोनों बहुत important है, तो इन दोनों को आपने बिल्पूल अच्छे समाईता है, यह बहुत बड़ी-बड़ी categories है, adjective के सबसे important concepts यहीवाले हैं, लेकिन concept समाईने से पहले कुछ sentences पर नजर डालना ज़रूरी है, तो यह जो particular sentences है, आपके screen के उपर, इनके उपर एक बार नजर डाली और मुझे बताईए, क्या आपको relatable errors दिखाई दे रहे हैं, वीडियो को pose कीजिए, और मुझे बताईए, चलिए, उमीद करता हूँ मतलब that book से पहले that off आएगा, और that shop से पहले those off आएगा, ठीक है, यह इनके अंदर errors है, तो इस बात को सीखने के लिए आपको पहले आसान sentences लेने पड़ेंगे, बिल्कुल बच्चे वाले sentences हैं, उनको लेते हैं, उनके थूँ समझने की कोशिश करते हैं, सबसे पहले आपके रहेंगे सर, जो डेली का, सरी, जो चैन्ने का climate है, वो ज्यादा होटे दिल्ली से, हिंदी निकाल रहे हैं, और बिल्कुल भहन कर हिंदी निकल रहे हैं, एकदम बिल्कुल सटीक, कि कोई दिक्कत तो दिखी नहीं रही है, हां कि न, और अगर मैं इसको देखूं, जब देखें, यहां पर उसने बोला कि जो चैन्ने का climate है, वो ज्यादा होटे देली से, कहने का मतलब चैन्ने के climate का comparison देली से करते हैं, जबकि करना था कि देली के climate से, तो कि आप लोग को यह बात पता है कि comparison always takes place between two equal things, ऐसा नहीं होता न, किसी अलग अलग चीज का comparison कर देंगे, सेम सेम चीज का करते हैं, किसी की height का comparison, height से, weight का weight से, subject का subject से, object का object से कुछ यादा रहा हो, तो ऐसी जब comparison यहां पर चैन्ने के climate का हो रहा है, तो देली के climate से ही करेंगे न, तो कहने का मतलब है, यह sentence हिंदी में तो आपको बढ़िया दिखाई दे रहा है, जल्द बाजी में मैं लिखता चलता हूँ, तभी समझ में आएगा, ऐसे नहीं आएगा, अंग्रेजी में आपको कैसे लिखना है, क्या लिखना है, the climate of Chennai, यह grammatically right कैसे होना चाहिए था, the climate of Chennai, is, is hotter, than the climate of Delhi, क्या यह होना चाहिए था, नहीं होना चाहिए था, than the climate of Delhi, अब आप देखेंगे, comparison बिल्कुल, सही हो रहा है, अब इसके अंदर कोई भी किसी बिखने कोई mistake नहीं है, अगर ध्यान से देखें तो, कि चैन्ही का climate है, ज्यादा होट Delhi के climate से, लेकिन अभी भी यहाँ पर कोई weak error है, उस weak error को जानने से पहले, इस sentence को देखेंगे यह भी गलत लिखा हुआ है, कि बिहार के लोग ज्यादा महनती हैं दिल्ली से या दिल्ली के लोगों से, और दिल्ली के लोगों से, people comparison हो रहा है, तो sentence पूरा यह बनना चाहिए, the people of Bihar, है न, are more laborious, than the people of Delhi, than the people of Delhi, अब उमीद करता हूँ कि point तो समझ में आ गया होगा, लेकिन इनके अंदर अभी भी mistake है, देखो, पहले तो यह देख लो, इसको सही लिखा है, कि जो Bihar के लोग है, वो जादा महनती है, किस से, दिल्ली के लोगों से, अब comparison तो एकदम सही हो गया, comparison में कोई दिक्कत नहीं है, समझना इस बात को, लेकिन अभी भी week error है, week error यह है कि यहाँ पे climate और वहाँ पे climate, climate, climate बार-बार repeat हो रहा है, और यहाँ पे people और वहाँ people बार- पेले article होते हैं, दा, तो उसे हम क्या कहते है, noun कहते है, और जब noun बार-बार repeat होता है, तो उसकी जगा pronoun use करते है, करते हैं, नहीं करते है, pronoun, तो जब noun बार-बार repeat होता है, तो वो भद्दापन ले के आता है, उसकी repetition बार-बार नहीं हो सकती, अगर मैं ऐसा बोलू कि Rahul is my friend and Rahul is very intelligent sentence तो सही है लेकिन weak error है योगि Rahul Rahul repeat हो रहा है आपको बाद वाले sentence में Rahul की जगा ही लिखना पड़ेगा कि he is very intelligent तो beauty maintain करने के लिए नाउन को बार-बार repeat नहीं कर सकते तो इस तरह की cases में इनकों बोलते हैं faulty comparison क्या बोलते हैं faulty comparison में जब आपका गलत comparison हो रहा होता है और singular noun repeat हो जाए यह singular है यह plural है सर हमने कैसे पिचाना ही है क्योंकि आगे जो verb आई हुई है इस वो इसे के लिए आई हुई है और यह plural है क्योंकि आगे जो verb आई हुई है आर वो इसे के लिए आई हुई है तो faulty comparison वाले cases में जब singular noun repeat हो रहा हो तब हम use करते हैं that of का किसका that of का और जब plural noun repeat होता है तो उस noun की repetition हटाने के लिए हम जो pronoun use करते हैं वो use करते हैं those of तो यहां के अब sentence यह बनना चाहिए the climate of Chennai is hotter than the climate of Delhi नहीं that of Delhi क्योंकि singular है singular के लिए that of plural के लिए those of तो जो climate है Chennai का hotter than that of Delhi वो that of का मतलब climate of ही है ठीक है बस repeat नहीं किया climate को और यहां बनना चाहिए the people of Bihar are more laborious than the people of Delhi नहीं those of Delhi क्योंकि people people repetitions है sentence में बद्दा बना रहा है तो जो बिहार के लोग है ज्यादा महिंती है then those of Delhi का मतलब है Delhi के लोग उसे point समझ में आया या नहीं आया जब singular noun repeat है तो that of जब plural repeat है तो those of sentence लिखा हुआ था यह कि चन्नही का climate ज्यादा होट है Delhi से यह गलत था बोलना क्या था कि चन्नही का climate ज्यादा होट है Delhi के climate से लेकिन climate climate repeat हो रहा है और यह singular है क्योंकि इस से पता लगा इसलिए जो repeat repetition हो रही है उसके जगा pronoun चाहिए था और singular है तो that of चाहिए इसलिए चन्नही का climate ज्यादा होट है Delhi के climate से that of का मतलब climate है point समझ में आया एक छोटी सी बात आपको बताना चाहूंगा examination में आपको कर करके नहीं देखना है कि इसके बाद आप यह कर रहे है फिर यह बना रहे है नहीं मन मन में करनी है चीज़े मन में कैसे देखो आप sentence देखेंगी चन्नही का climate ज्यादा होट है Delhi से आपके मन में आग कि climate climate repeat हो रहा तो आपको यह भी दिखाए देर है कि climate is मतलब singular है तो आपको कहने का मतलब है कि यहां पे बीच में that of को insert करना है और that of को insert कहां करेंगे last वाले word से पहले last वाले word से पहले point समय है जैसे इसको देखो एक बाग आपने देखा था कि जो बिहार के लोग है ज्यादा मेंती है दिल्ली से mind में image बनगी दिल्ली के लोगों से तो आपको पता है कि people people आना चाहिए दोनों जगा लेकिन people पीपल नहीं लिख सकते और people plural noun है आपने यहां पर R देखा तो लिखेंगो जो last वाला है उससे पहले समझ में आया पकी बात है आजाओ आसान sentence देखते हैं पहले उसके बाद हम थोड़े फिर अच्छे sentence देखेंगे पहले आसान sentences में आप बताएंगे सभी बच्चे ठीक है चलो बताओ the quality of nike is better than puma nike की quality की बात हो रही है उसको puma से compare कर है जब की puma की quality से करना था लेकिन मन मन में पता है quality of nike is better than the quality of puma the quality of puma quality of nike quality quality repeat हो जाएगा और वो singular है singular है तो यहां पर क्या राच यह बिता that of puma यह basic sentences हैं अभी अच्छे sentences भी आएंगे the roads of chandigad are cleaner than जैपुर चंडिगड शहर की जो सडके हैं वो ज्यादा साफ है जैपुर से या जैपुर शहर की सडको से of course सडको से न तो roads आना चाहिए the roads of chandigad are cleaner than the roads of जैपुर लेकिन roads रोडस नहीं लिख सकते तो लास्ट वाले वर्ड से पहले यहां पर आप क्या लिखेंगे बटा those of लिखेंगे समझ में आ रहा है अपकी बात है चंडिगड शहर की जो सडके हैं वो ज्यादा शाफ है जैपुर शहर की सडको से पॉइंट समझ में आया चल लें आगे पकी बात है अब बताओ उनके अंदर sentences में थोड़े थोड़े variations लाते हैं अब ज़्यादा detail में नहीं आ रहा है आपने अब बस एक common idea लेना है और देखना क्या गलती है common idea बस क्योंकि अब उस तरीके से नहीं sentence आपको दिखेंगे जै है वह बढ़ियां तरीके से trained है एनिमी के soldiers से तो soldiers soldiers plural वाला आना चाहिए था that of singular के लिए आता है आया तो हुआ है comparison वाला already लेकिन गलत comparison वाला आया हुआ होना तो वैसे यह चाहिए था our soldiers were better trained than soldiers of the enemies लेकिन soldiers soldiers नहीं लिख सकता था तो इसलिए उसकी देगा that of लिख दिया लेकिन that of भी गदर था क्योंकि soldiers बटा plural है तो आगे that of नहीं those of आना चाहिए था तो मेरे करतम समझ में आया होगा ठीक है ओस करो वीडियो को बताओ फड़ा फट बताओ क्या इसके अंदर एर है she wished that her career could be as glamorous as the other women but not willing to work as they had error बताओ इतने मैं पानी प्योंग बढ़िया question very nice question बता दो भाई जल्दी हाँ जी देख लिया सबने चलो तो आओ फिट देखते हैं क्या गलती है she wished that मतलब वो चाहती है क्या कि उसका career उतना glamorous हो जितना की बाकी दुसरी women का होता है लेकिन बट वो उनके जितना काम नहीं करना चाहती है जितना बाकी women ने किया जिनका career glamorous और बढ़िया है तो बिल्कुल ध्यान समझेंगे कि वो चाहती है कि उसका career उतना ही glamorous हो जितनी की बाकी महिला है या बाकी महिलाओं का career देखो न ध्यान से जितना किसका हो रहा है कि वो चाहती है कि उसका career जो भी लड़की चाहती है जो भी कोई एक्स भाई जड़े माल लो कोई भी लड़के सोना लिए फर एक्जामपल कुछ भी ले लो, किसी तक गीता कुछ जोड़ लो तो वो चाहती है कि उसका करियर उतना ही glamorous हो जितना कि बाकी women या बाकी women का career, of course career का comparison अपने का career का, बाकी women के career से ही तो करेंगे ना लेकिन वहाँ तो क्या लिखा हुआ है her career could be as glamorous as the other women मतलब उसके career का comparison बाकी सारी महिलाओं से कर दिया जबकि करना था महिलाओं के career से, तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है आपका other women इससे पहले आपका that of आना चाहिए क्योंकि career singular होता है आपको पता है, तो sentence the career of the other women क्योंकि that of का मतलब क्या है career of, है ना, दुबार देखेंगे she wished that her career could be as glamorous as the career of the other women, समझ में आ गया होगा, intelligent बच्चे हैं आप लोग ऐसी बात थोड़ी है the houses in our streets are more beautiful than main road, बहुत असान है अच्छा मैं एक की जोर बता दूँ यह जो हम that of और यह जो those of हम लिखते हैं इसमें जरूरी नहीं है कि of fixed preposition है जो preposition given है वही use करनी है समझ में आई बात जैसे हमारी streets के जो houses है वो ज़्यादा सुन्दर है जो houses main road पर है अब street के houses के लिए in आया हो रहा main road के houses के लिए own आना था तो preposition fixed नहीं है लेकिन that और those तो fixed है यह singular के लिए plural के लिए अब ध्यांस देखो हमारे street की मतलब हमारी गलियों के जो घर है हमारी गलियों के जो घर है वो ज़्यादा सुन्दर है main road से या main road के घरों से अरे याद गली के घर का comparison main road से करेंगे क्या क्योंकि वहाँ पे इन आई है यहाँ ओन आई है तो बस आप यहाँ क्या देंगे those own आ जाएगा बस those own यहाँ पे आएगा और कैसे बना meaning देख लो आप हमारी गली के जो houses है वो ज़्यादा सुन्दर है main road के houses है houses on the main road यहाँ पे इसका मतलब houses ही तो है समझ में आ रहा है न पॉइंट बिल्कुल आ रहा होगा देखो इसको देखो India's GDP is most likely to grow at 6% higher than those of the US क्या मतलब है इसका pause करो, pause करो, बताओ खुद बताओ पहले चलो देखो दिखगी error पका, चलो India's GDP is most likely to grow India की जो GDP है most likely to grow at 6% higher than those of the US मतलब 6% grow करेगी जादा किससे US की GDP से those of those of क्या, कलत हो गया न यहाँ पर that of आना चाहिए था सर्थ that of क्यों आना चाहिए क्यों कि GDP, GDP की बात हो रही है India की GDP is most likely to grow at 6% higher 6% higher grow करेगी US की GDP से मतलब यहाँ जो शब्दाना था वो GDP के लिए आना था GDP similar है, तो those plural कैसे आया that आना चाहिए समझ में आया, पक्की बात है 100% चल दे आंगे इस sentence को आप ऐसे भी सही कर सकते हो पता कैसे है that of आप यहाँ पे ना लिखो US के साथ बस आप यू लगा दो apostrophe S तो अपने यहाँ पी GDP understood हो जाएगी यहाँ पे, ऐसे भी सही कर सकते हो ठीक है, error लेकिन इंडिया की GDP 6% जादा ग्रोव करेगी US की GDP से, US की GDP आप ऐसा भी कर सकते थे, लेकिन जिस तरीके से अभी हमने देखा वो भी कर सकते थे जो method अभी हम देख रहे थे आप यह भी, क्या हो गया दादा ठीक है, error लेकिन डी पार्ट के अंदर है चलें आगे, चलो, जैसे example मैं आपको देता हूँ, यह वाला अगर आप confused हो रहे हैं तो, जैसे मैंने कहा कि राहुल राहुल's car is better than राहुल's car is better than कुछ भी ले लो, करन sentence सही है गलत है ना राहुल की car बढ़ी है, करन्स या करन की गाड़ी से अफकोर्स करन की गाड़ी से तो, कार का होना चाहिए तो बटा, ऐसा होना चाहिए, करन्स और आगे, कार बार बार लिखेंगे नहीं, वो understood होता है वो लिखते नहीं है, राहुल's car is better than better than, that of current अब क्या मतलब है इसका? वही सेम ही तो बात है, राहुल की गाड़ी better है करन की गाड़ी से, that of का मतलब car of current पॉईंट समझ में आया, गलत नहीं है, वो भी सही है, चेक है? आजाईए, अब इन दो सेंटेंसे से मुझे बताईए particular क्या error होना चाहिए, ये दो sentences, बहुत खुबसूरत sentences हैं, बहुत प्यारे sentences हैं, बच्चे अकसर इनके अंदर गलतिया करते हैं, आप मुझे बताईए, वीडियो को pose कर लीजे, मैंने आपको पहले भी दिखाए थे sentences, और बता दीजे मुझे कि क्या इसके अंदर error होना चाहिए, है ना, तो चलिए उमीद है मुझे कि आपने इसे logically approach करने की कोशिश की होगी, समझ लिया होगा, आज ये मैं इसको detail में सिखाने की कोशिश करता हूँ, सबसे बहुत आप चेक कीजिए, क्या ये faulty comparison है या नहीं है, faulty comparison से भी check करने से पहले मैं कुछ बाते आपको सिखाना चाहता हूँ, कुछ बाते आप लोग सीखेंगे, एक term होती है English language में this, सब को पता है, ऐसी term होती है these, सभी जानते है, एक term होती है that, बहुत common है, ऐसी term होती है those, ये English language में demonstrative pronouns भी कहलाई जाते है, हालांकि बहुत easy चीज़ है, बताने वाले चीज़ नहीं है लेकिन still पता होना चाहिए आपको, ठीक है, बच्पन में बढ़ी होगी आपने, जैसे a, b, c, d बहुत simple चीज़ होती है, ऐसे ये भी बहुत simple चीज़ है, लेकिन फिर भी बता लेता हूँ ये जो this और these, ये दोनों जो terms है, ये जो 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 terms, ये generally use होती है past की चीज़ों के लिए, near, ठीक है, और ये जो that और those, ये जो terms है, ये use होती है दूर की चीज़ों के लिए far, ठीक है, past में अगर कोई चीज़ singular है, तो हम use करते हैं this दूर में कोई चीज़ singular है, तो हम use करते हैं that past में कोई चीज़ plural है, तो use करते हैं these दूर में कोई चीज़ plural है, तो हम use करते हैं those जैसे एक्जाम्पल की दोर पे यह मारकर मेरे हाथ में है क्या यह मुझसे पास है या मुझसे दूर है मुझसे पास है सिंगुलर है या प्लूरल है सिंगुलर है कोई चीज पास में और सिंगुलर में और मुझे इसका नाम नहीं पता क्या नाम है मुझे बस बोलना है ये वाला marker मेरे pass में और singular बोलूँगा this marker clear है, पकी बात 100% अब मेरे हाथ में एक और marker है ठीक है, ये दो marker मैंने यहाँ पे ले लिए ये दो markers है singular है या plural है plural है, मुझसे दूर है या मुझसे pass है, मुझसे pass है मुझे नाम नहीं पता, बस मुझे बोलना है ये वाले markers तो मेरे pass में और plural है, बोलूँगा these markers, points होई माया अब example के तोर पे ये एक marker है और ये दूर पढ़ा है यहाँ पे, मुझे नाम नहीं पता मुझे point out करना, उसको demonstrate करना है वो वाला marker दूर है, or singular क्या बोलूँगा, that marker दो markers वहाँ पर बढ़े हैं दो बढ़े हैं, नाम नहीं पता मुझे बोलना है, वो वाले markers तो क्या बोलूँगा, those markers तो उम्मीद करता हूँ, ये point तो आपको समझ में आ गया होगा, बहुत easy चीश थी आओ question के ऊपर एक पार इसके sell बोल गए हैं लगता है, मुझे कोई नहीं, आओ question के ऊपर आओ उसने बोला, the price of this book is as much as that book यहाँ पे actual में this book और that book, उसी तरीके से use हुआ है, जिस तरीके से भी मैंने markers को use किया, नाम नहीं बता था कि कौन से किताब हो सकता है, ये नाम नहीं, बता था कि ये बोल दिया कि जो ये वाली बुक है और वो वाली बुक है, this book और that book, ये पास में पड़ी किताब और ये दूर में पड़ी किताब, this book और that book, तो बोल रहा है कि ये this book, मतलब जो पास में पड़ी किताब है, उसका जो price उतना ही है जितना की वह वाली किताब यह वह वाली किताब का प्राइस का मतलब दूर पड़ी किताब जो पास में पड़ी किताब है उसका जो प्राइस है उतना ही है जितना की दूर पड़ी किताब यह दूर पड़ी किताब का प्राइस का हो रहा है ना समझ में आई जैसे य एक किताब ये किताब इस बुक और इस बुक ये एक ही वर्ड है कि वर्ड है इस बुक का प्राइस उतना ही है जितना कि वो बुक है वो वाली बुक का प्राइस वो वाली बुक का प्राइस कहने का मतलब sentence यू होना चाहिए था प्राइस ओफ दिस बुक इस आज मुच आज दा प्राइस ओफ दाइट बुक पॉइंट समय में आया है लेकिन क्या ये सही है गलत है पूछो क्यों बिल्कुल ध्यान समय में इस वाली बुक का प्राइस उतना ही है जितना कि वह वाली बुक का प्राइस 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 रिपीट नहीं हो गया और जो आपको बता है प्राइस प्राइस रिपीट होता ह तो क्या बना, the price of this book is as much as that of that book, ये वाला that तो आया हुआ, point out करने के लिए कि वो वाली किताब, और ये that आया हुआ, price के लिए, कि उस दूर पड़ी book का price, that of that book, दूर पड़ी book का price, समझ में आ रहा है, आ ही रहा होगा, केसे नहीं आएगा, इदर देखो सामने, the books of this shop are as beautifully arranged as that shop, this shop मतलब ये जो पास वाली shop है, मतलब एक shop है, that shop मतलब वो जो दूर वाली shop है, मतलब दूसरी shop है, ये जो पास में shop है, उसकी किताबे, उतनी ही बड़ियां तरीके से arranged है, जितनी कि वो दूर वाली shop या दूर वाली shop की किताबे, किताबे ना, तो फिर sentence ये होना चाहिए था the books of this shop are as beautifully arranged as the books of that shop लेकिन the books of that shop हम नहीं लिख सकते हैं क्योंकि books पहले लिखा हुआ रिपीट हो जाएगा और वो plural भी है तो फिर आपको पता है ना वो that shop के पहले क्या लगा देंगे those of that shop क्या लगाएंगे those of that shop ये जो that आया हुआ है point out करने के लिए और ये जो those आया हुआ ये books के लिए आया हुआ है समझ में आया क्या पक्की बात है 100% किसी भी तरीके का कोई issue उमीद करता हूँ होना तो नहीं चाहिए अगर होता है तो वीडियो को घुमाओ बार बार देखो बाकी practice और भी करवा देंगे बाकी देखो आपकी महनत है मैं अपनी तरफ से पूरे effort डाल रहा हूँ मेरी तरफ से 1% भी कमी नहीं है मेरे efforts के अंदर और जो selection बच्चा लेता है वो collective efforts होते हैं बच्चे के अलब teacher के भी और student के भी ठीक है तो आपको मुझसे double महनत करनी है तीगनी चुबनी महनत करनी है इन concepts के ऊपर जहां जहां पर आपको ऐसे questions दिख्टन लगाओ basic underlying underlying concept यही रहेगा ऐस आप कही नहीं से question तो आप कितना तोड मरोड के बना लो उसमें तो कुछ वोई नहीं है लेकिन SST में जिस तरीके के आते हैं आप यह देखो क्यों तरीके कि आप सारे कर पा रहे हैं नहीं गर पा रहे हैं नहीं concepts को सीख के लेकिन मैं सच बता रहा हूं महनत करेंगे तो कु इन पर फोकस करो और दूसरे aspects पर फोकस करो ठीक है हालांकि उनको भी cover करने की कोशिश में करूंगा आने वाली classes में ट्राइ करूंगा मैं वादा मैं किसी चीज़ का नहीं करता हूं कभी आप बोलो सब आपने कहा था यह वादा नहीं करता हूं कि लाइस में बहुत सारी ऐसी circumstances आती हैं जब इनसान वो नहीं कर पाता जो वो करना चाहता है चाहा के भी नहीं कर पाता और सामने वाला फिर बो कोशिश करूंगा ठीक है जी और आप भी क्या करेंगे selection लेने की नोकरी पाने की अंग्रेजी सीखने की कोशिश करेंगे यूह नहीं कि मैं करके ही रहूंगा ऐसे कैसे नहीं होगा चांद तारेक कर दुँगा है ना धरती कि ला दूंगा आसमान फार दूंग नहीं हो नही कोशिश करूँगा, try करूँगा अपना best दूँगा जितना मैं कर सकताऊ जतने में से जान लग सकती जान मैं लगाऊँगा दिनरात करूँगा, अपने best efforts दूँगा उसके बाद result मिलता है तो ठीक है, नहीं मिलता तो ठीक है नहीं मिलता तो मैं दुबारा मेहनत करूँगा लेकिन मैं कोशिश करूँगा हारूँगा नहीं कोशिश बहुत ज़रूरी है वो कोशिश बरकरार रहनी चाहिए आपकी चल अगली कैटेगरी तरफ मुवण करने की कोशिश करते हैं बिल्कुल पिद्दू सी इतनी सी निन्नू सी कैटेगरी है उसको खतम कर लेते हैं एक बार ठेकर बिल्कुल ऐसे इतनी सी ठीक है आजो क्या है राहूल इस टॉलर दन हैंडसम राहूल इस टॉलर दन हैंडसम क्या मतलब इसका राहूल हैंडसम से ज्यादा टॉल है, यही मतलब है? हाँजी यही मतलब है लेकिन सवाल क्या है? सवाल यह है कि आपको याद होगा जब मैंने आपको formation सिखाया था, याद है formation किसका? positive से comparative का, comparative से superlative का, तो कुछ one syllable सिखाया था, और मैंने कहा था, जो one syllable होता है, उसका जो comparison होता है, मतलब comparative degree जो बनता है, वो कैसे बनता है, कुछ याद आ रहा हो तो आपको, कैसे बनता है? er और est लगा के, और जो more than one syllable होता है, उसका बनता है more और most लगा के, कुछ याद आ रहा है, definitely आपको याद आ रहा होगा अब मुझे आप यह बताएंगे, जो tall शब्द है, tall यह कैसा शब्द है, tall, one syllable है, more than one syllable one syllable है, more than one, tall, tall, tall or tallest, यह है, one syllable, more than नहीं है more than नहीं है, इसका comparative degree यही बनना चाहिए, हांकि न, tall, tall or tallest होता है न, लेकिन यह गलत है, यहाँ पर more tall आएगा, अब आप बोलोगे हैं sir, यह कैसे तो मैंने कहा था न, exception भी आएंगे, आगे चल की बताएंगे, चलो जी note करेंगे सभी students अब इसको, आजो क्या है यह, इस concept का नाम है two qualities of the same person, किसी एक person की जब दो qualities की हम बात करते हैं, तब एक structure यूज होता है, किसी एक ही इनसान की, दो qualities को जब हम compare करते हैं, अभी तक हम कर रहे थे, अलग अलग चीजों का, यह वाला इनसान, इस वाले इनसान से बहतर है, यह इस से stronger है, यह इस से बुरा है, लेकिन अब एक ही इनसान की दो qualities को, तो जब एक ही इनसान की दो qualities को compare करते हैं, तो ध्यान रखेगा, शाहे यहाँ पे उसका comparative degree, ER लगा के ही चूना बनता हो, लेकिन आप पहले more लिखेंगे, और उसके बाद positive degree लिखेंगे, ऐसे बनता, राहूल is more tall than handsome, चाहे उसका comparison कैसे भी मनें, आपने पहले more degree, फिर than और फिर positive degree, example के तोर पे आपके सामने एक sentence, करन is smarter than brave, करन is smarter than brave, तो आपको इनसान तो एक ही है, लेकिन qualities दो हैं, जैसे पीछे वाले में, इनसान तो एक ही था, लेकिन quality दो थी, tall भी था, handsome भी था, लेकिन tall ज़्यादा था, handsome ज़्यादा tall है, तो more tall कर दिया, ऐसे ह यहाँ पे देखेंगे, smart भी है, और brave भी है, लेकिन smart ज़्यादा है, एक इनसान की दो qualities है, अलग अलग नहीं है, तो smart का smarter ही बनता है, लेकिन एक ही इनसान की दो qualities होने से आपको पता है, हमें more smart लिखना पड़ेगा, more plus positive degree, than plus positive degree, समझ में आहां, इसको देखो, एक कन्या है सुनाली, वो wise भी है, बुद्धिमान भी और beautiful भी है, लेकिन मैंने कहा, जो उसके सुदर्ता है वो थोड़ी फीकी है, उसकी बुद्धिमानी के आगे, वो intelligent बहुत है, intellectual बहुत है, तो इनसान एक है, qualities दू है, तो wise का वैसे तो wiser ही बनता है, wise, wiser, wisest, लेकिन जब एक ही इ लेकिन आपने पहले more और फिर उसी की comparative degree fit than और फिर आपकी positive degree, sorry, more उसकी positive degree fit than और फिर positive degree, समझ में आया, पकी बात है, 100%, कुछ बच्चे पूछे पूछ लेते हैं, सर, अगर यहाँ पे ऐसा लिखा हो तो, अगर यहाँ पे ऐसा लिखा हो तो, sonali is more beautiful, ठीक है, than wise, अगर सर, वो beautiful ज़्यादा है, wise से, तो, तो क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है, बताओ मुझे, बताओ मुझे, कोई दिक्कत है यहाँ पे, अब क्या कर सकते हैं, यहाँ यहाँ पे, इसमें कुछ mistake मुझे बताओ, अगर निये, बता, एक ही इंसान की दो qualities आ गई, और अब हम यह माल लेंगे, कि पहले more आया, और अब यह positive degree है, और आगे then also it's a positive degree, मतलब सही है, क्योंकि आपको तो पता है, इसमें तो more लगता ही है, लेकिन इन में नहीं लगता है, दिक्कत यहाँ आती है, जब once level पहले आ कि चलिए, उमीद करता हूँ, यह सारे concepts आपके clear हो गए होंगे, चलिए, तो चलिए अपनी अगली category की तरफ move on करते हैं, हमारी जो अगली category है, उसका नाम है two structures of comparative degree, और यह बहुत ही crucial category है, इसके दो-दो structures होते हैं, comparative degree के, बच्चों को generally नहीं पता होते, जो students होते हैं, वो generally एक ही structure जानते होते है, comparative degree का, जिसमें उसके बाद then आता है, हाँ की ना, लेकिन actual में comparative degree के दो-दो structures होते हैं, तो दोनों को deal करेंगे, और दोनों से errors कैसे बनते हैं, उनको detail में थोड़ा profoundly समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है विटा, चलो, तो बात करते हैं, सबसे पहले question की आपकी screen के उपरे question है, और question है कि, of the two films in which he started, I think the former one is the best, ठीक है, of the two films in which he started, I think the former one is the best, ठीक है, of the two films in which he started, I think the former one is the best, so इस sentence को आप लोग एक बाचे से देख लीजिए, और क्या grammatical mistake है, आप सोचने की कोशिश कीजिए, और अभी हम इसे logically approach करते हैं, ठीक है, आजो, तो सब सबसे पहले बात करते हैं, हम अपने first structure के बारे में, यह वाला जो structure है, मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूँ, और आपने पढ़ा भी होगा, कि पहले subject लिखते हैं, फिर verb लिखते हैं, और verb के बाद comparative degree और comparative degree के बाद देना आता है, याद करो बताया था, कि 90% of the time comparative degree के आपने पढ़ा हुआ है, कि जैसे कि यह रहा, this player is better than that player, कि यह वाला player उस वाले player से, यह वाला player उस वाले player से better है, मतलब बहतर है, और हमने comparative degree के बाद then का use किया है, किया है यह नहीं किया है, किया है ना, तो यह तो first structure और यह सब को बता होता है, और यह आपने पहले पढ़ भी रखा है, अब हम बात किरते हैं second structure की, यह generally बच्चों ने नहीं पढ़ा होता है, और यह important है, इससे questions आते हैं, और पहले वाले structure से इसको confuse कर दिया जाता है, मतलब mix कर दे जाता है, तो जानते हैं, इसमें क्या होता है, कि पहले subject होगा, फिर verb होगा, और इसमें comparative degree के पहल हम दा का भी use करते हैं, और जब भी हम comparative degree के पहले दा का use करते हैं, तो उसके बाद then का use नहीं होता है, of the two का use होता है, किसका use होता है, of the two का, और उसके बाद कैसा noun आता है, to लिखा है, तो plural noun आता है, जब then वाला structure use होता है, मतलब जब comparative degree के बाद then आता है, तो उसके बाद का यूज भी नहीं होता है लेकिन जब comparative degree के बाद of the two लिखाओ तो उससे पहले हम दा का यूज डेफिनिटली करते हैं ठीक है यह structure बहुत important है अब आप पूछ सकते हैं sir इस वाले structure में comparative degree के पहले हम दा का यूज क्यों करते हैं तो basically तो हम लेकिन comparative degree के पहले भी दा आता है अगर उसके आगे of the two हो ऐसा क्यों उस बात को भी समझेंगे लेकिन पहले इतनी बात जान लीजिए कि यह structure भी दो के लिए ही use होगा है तो comparative degree ना तो दो persons और दो things के लिए आता है लेकिन यह वाला structure उस वाले structure से कैसे different है यह बस एक simple सा तरीका आपको बताता है यह वाला जो structure होता है यह कहना चाहता है कि जब भी हमें 2 में से किसी एक को select करना हो जब भी हमें 2 में से किसी एक को choose करना हो तब हम यह वाला structure use करेंगे लेकिन पहले वाला structure हम तब use करते थे जब किसी एक चीज को दूसरी चीज से compare करना होता था लेकिन इस वाले structure का use हम तब करते हैं जब selection की बात करनी होती है this structure is used for selection or to choose one out of two जब दो में से किसी एक को choose करते हैं तब हम इस वाले structure का use करते हैं example के तोर पे this player is the better of the two players ये वाला player better है दो players में से दो players में से ये वाला better है आप ध्यान से देखिए पहले वाला क्या था कि ये वाला player इस वाले player से better है लेकिन इस में क्या कह रहा हूं कि दो players है दो में से ये वाला better है तो क्या मैं यहाँ पे दो में से किसी एक को choose नहीं कर रहा हूं कर तो दो में से ही राउं आएगा तो comparative degree वाला structure लेकिन of the two वाला आप लोग नोट कीजिए कि पहले subject फिर verb, comparative degree उसके पहले दा लिखा हुआ है और आगे देखो then भी नहीं है, of the two है, plural noun है और दूसरी बात इसमें दा इसलिए यह आता है कि जबकि हम दो में से किसी एक को choose कर रहे है तो उस case में उसको हम definite कर रहे हैं कि दो में से ये वाला better है specify कर तो definite article का use होता है दा हमारा definite article ही होता है an in definite article होता है दा definite article होता है तो दो में से जब किसी एक को choose करते हैं तो स्पैसिफाई भी कर रहे हैं, इसलिए हमाँ पे दा आया हुआ है सर, error कैसे बनेंगे? error बहुत असान है जिस structure में दा आता है, उस structure से दा हटा देंगे जिस structure में दा नहीं आता, उस structure में दा लगा देंगे बस आपको इतनी सी चीज़ ध्यान रखनी है एक काम करता हूँ, simple sentence देखते हैं उसने बोला, of Delhi and Mumbai which is coolest बात बहुत simple है, चीज़े कितनी है, दो, one or two given नहीं है, लिखा नहीं हुआ है कि दो बस चीज़े दे दी तो आप count तो करी सकते हैं two, three वो लिखके नहीं देगा, कभी कभी लिखके भी दे सकता है लेकिन जरूरी नहीं कि वो लिखके भी दे, अब आपके सामने दो चीज़े हैं, Delhi और Mumbai, तो आपको पता comparative degree तो आना है, क्योंकि दोनों की बात ओर यह दोनों में से कौन सा cool है तो comparative degree तो आता है, लेकिन comparative degree के दो structure है एक then वाला और एक of the two वाला क्या then वाला structure यहाँ पे follow होगा? नहीं, क्योंकि एक चीज़ को दूसरी चीज़ से compare नहीं करना है, दो चीज़े given है दो में से किसी एक को choose करना है yes or no, और of भी आपको दिखाई दे रहा है, उसके आगे of the two ना लिखके बस दो चीज़े given दे दी हा की ना, समझ में आ रहा है तो of the two वाला structure है तो पहली बात तो coolest नहीं होगा क्योंकि comparative degree आएगी, दो की बात और यह cooler होना चाहिए, और उसके पहले हम दा का use भी करेंगे क्योंकि आपको पता है कि जब दो में से किसी एक को choose करते हैं, तो उस case के अंदर हम comparative degree के पहले दा भी लगाते हैं बोलो हाँ, लगाते हैं या नहीं लगाते हैं समझ में आया point, अच्छे से एक और ट्राइ करते हैं, तो of Delhi and Mumbai which is the cooler, ना की coolest चीक है, और देखते है, अब वही वाला sentence आगे, जो मैं आपको पहले दिखाया तो of the two films in which he started I think the former one is the best अब कितने films हैं? दो है, चीक है comparative degree तो आएगा, लेकिन then वाला structure नहीं आएगा, of the two वाला है तो of the two वाला है, तो पहली बात तो best नहीं होगा, better होगा, yes or no best नहीं होगा, better होगा दूसरी बात क्या, दा आएगा, हाँ जी definitely आएगा, सही होगा of the two films in which he started I think तो पहले वाली थी, वो better थी आगी ना, तो दा better होना चाहिए, ठीक है, चलें, आगे चलते जैसे इसमें बताईए आप एक बात कि sapna is the better than Tina, ये गलत होगे क्योंकि ये simple structure है, जब किसी एक चीज का दूसरी चीज से comparison करते हैं, तब हम comparative degree का basic structure यूज करते हैं, और जब भी हम comparative degree का basic structure यूज करते हैं, उसमें दैन आता है, लेकिन उससे पहले बिटा दान ही आता है, तो sapna is better than Tina, as simple as that I hope my point got clear I hope my point got clear चलें, तो उमीद करता हूँ ये छोटी सी जो type 3 जिसमें दो structure से comparative degree वाले आपको समझ में आ गए होंगे इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, next category की तरफ और जो next category है, उसमें बहुत सारे points है, और उसका एक basic नाम दिया हुआ है, correct usage of some adjectives तो कुछ छोटे-छोटे adjectives हैं इनका usage बच्चों को नहीं पता होता है, उन्हें एक बार logically approach करने की कोशिश करते हैं, yes or no? चलिए, तो उनको पढ़ने से पहले क्या मैं कुछ सवाल पूछ लूँ आपसे पूछी लेता हूँ, अच्छा मैं यह उमीद कर रहा हूँ कि जो मेरी वीडियो है न यह पीछे content छुप नहीं रहा होगा अगर छुप भी रहा है तो मैं साथ-साथ बोल रहा हूँ क्योंकि अभी digital board पे class होगी थी अभी इस पे आ गए हैं, है ना अब आप लोग भी सोचते होंगे, sir कभी कोई class आप digital board पे लेते हो कभी आप यह बैठ के obvious के through लेते हो ऐसा क्यों होता है, है ना इसके बीचे भी वैसे reason है, इसके बीचे भी logic है फिर किसे दिन बताएंगे कि ऐसा क्यों होता है कि कुछ classes वहाँ होती है, कुछ बैठ के होती है ऐसे कोई शोक नहीं है मुझे या मैं थक नहीं जाता हूँ कि कुछ classes मैं खड़े होके ले रहा हूँ अब मैं थक गया हूँ तब मैं बैठ के पड़ाँगा नहीं, इसके बीचे कुछ कारण है, कुछ reason है और कुछ दिन बाद बताँगा अब ही मैं चाहा के भी वो नहीं बता सकता हूँ आपको लेकिन कुछ दिन बाद आपके साथ definitely share करूँगा निश्चिंत रहिएगा, ठीक है चलिए तो she has performed, अब आप भी सोच लोगे सर ऐसा क्या है, क्या हो गया कोई कुन सा, CBI का case चल रहा है बतादो ऐसी क्या बात है, कोई बात नहीं बताएंगे, बात में बताएंगे, ठीक है कुछ होगा तभी तो नहीं बता रहा हूँ आजो, चलो तो she has performed very good in the board examinations शी has performed very good in the board examinations ठीक है तो इस sentence के अंदर basically आपको कोई mistake दिखाई दे रही है अगर कोई mistake दिखाई दे रही है तो ढूंडो, बताओ, क्या हो सकती है mistake सुनने में, पढ़ने में, देखने में, जचने में मज़ा आता है, इस sentence को सही लग रहा है लेकिन गलती है सर क्या गलती है, तो इसी बात को समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा difference between good and well तो क्या आप लोग जानते है good and well के बीच में क्या difference है अगर नहीं जानते हैं, तो आज ही इनके बीच में difference को सीखते है अब शायद content छुप रहा होगा अगर अब content छुप रहा है, तो मैं भी छुप जाता हूँ ठीक है जी लीजिए अपने आपको कर दिया है, मैंने hide अब बस मेरी आवाज आपके कानों में गूंज रही होगी और उमीद करता हूँ कि आपको clearly सब को सुनाई दे रहा होगा और content सामने दिखाई दे रहा होगा बोलो हाँ चलें जी तो पहले बात करते हैं गुज की, गुज का basically जो पार्सव स्पीच होता वो adjective होता है क्या होता है? adjective और ये जो गुज होता है basically क्या बताता है? quality बताता है किसी person यह किसी thing की मतलब किसी विकती यह किसी वस्तो की quality बताता है हाँ जी बिटा, क्या बताता है, quality बताता है example के तोर पे मैंने कहा she is a player तो क्या player एक noun था, आपने कहा जी sir, मैंने फिर side में कहा कि she is a good player player अभी भी noun है, क्योंकि जो article है वो player के लिए आया हुआ कैसा player, good player, तो ये adjective होगा हाँ की ना, और क्या player की quality बता रहा है, yes or no, definitely बता रहा है, ऐसे ही second sentence की तरफ आप आएंगे, तो उसने बोला कि she speaks English, speaks verb speaks what English English किसी भाषा का नाम है, तो noun है object तो है, लेकिन noun भी है हाँ कि ना, फिर इदर आप आएंगे तो हमने का कि she speaks good English ये verb था, English noun था, कैसे English, good English noun को जो modify करें, उसे हम क्या कहेंगे, adjective कहेंगे या नहीं कहेंगे कहेंगे, तो good क्या कर रहा है English की quality बता रहा है उपर good क्या कर रहा है, player की क्या बता रहा है quality बता रहा है, तो जो good basically होता है, वो क्या बताता है वो adjective तो होता है, लेकिन वो quality भी बताता है, लेकिन well के साथ scenario different है जो well हमारा होता है वो English language में दो काम करता है कितने काम करता है? दो काम, एक तो वो काम करता है adjective बनना और एक वो काम करता है adverb बनना, basically well adjective भी होता है, adverb भी होता है दोनों का context समझी लीजिए जब भी well adjective होता है, तो वो हालत बताता है, क्या बताता है? हालत, हालत मतलब condition, कि क्या आपके क्या हाल चाल है, आपकी सेहत अच्छी है या नहीं है वो हालत बताता है और जब कभी भी well adverb होता है उसका मतलब होता है in a good manner और इसे बोलते हैं अच्छे तरीके से ठीक है, मेरी वीडियो hide तो हो गई है ना, मैंने h पर ही click किया था h for hide, s for show शायद hide पर click किया था, कोई बात नहीं देख लेंगे, बात में चलो अच्छे तरीके से अजी, well, जब adverb होता है तो उसका क्या मतलब होता है? अच्छे तरीके say, ठीक है, in a good manner clear है, पक्का तो ये हालत बताता है, ये अच्छे तरीके से बताता है अब एक काम करते है, example देखते है मैंने पोचा, how are you? तो आपने जवाब दिया, I am good मैंने कहा, how are you? और आपने जवाब दिया, I am good अब मेरी बात समझना ये जो good है, ये किसको कहा जा रहा है आप कहेंगे sir, I को कहा जा रहा है I English Language में क्या होता है तो आप कहेंगे sir, pronoun होता है pronoun के बारे में जो बताए उसे हम क्या कहते है, adjective कहते है तो यहाँ पे adjective के requirement है वो बात तो ठीक है, लेकिन quality बताने वाला adjective नहीं चाहिए यहाँ पे quality बताने वाला adjective नहीं चाहिए हमें यहाँ पे हालत बताने वाला adjective चाहिए क्योंकि सवाल था, how are you और आपने बोला, I am good वो बात तो ठीक है कि pronoun के बारे में जो बताए, वो adjective होता है, लेकिन आपने quality बता दी, उसने पूचा, how are you आपने कहा दी है, मैं बहुत अच्छा इंसान हूँ मतलब अपनी quality बता दी, उसने हालत पूचा था तो requirement तो यहाँ पे adjective कि थी, लेकिन हालत बताने वाला वो well होता है, तो I am well बोलते हैं, ठीक है, I am good नहीं I am well, जैसे यहां देखेंगे, इदर देखेंगे she speaks English यह verb है English noun है, अब मैंने कहा वो English बोलती है, अब मुझे बोलना है she speaks English good, मतलब वो English अच्छे तरीके से बोलती है, English अच्छे तरीके से, English अच्छे तरीके से बोलती है, बोलने, बोलने वाले वर्ड को मोडिफाई करना है अब she speaks English good नहीं well होना चाहिए यहाँ पर point समझ में आया है नहीं आया क्योंकि अब हमें यहाँ पर speaks को मोडिफाई करना है कि वो बोलती है English कैसे बोलती है अच्छे तरीके से बोलती है तो verb को मोडिफाई क्या करेगा adverb करेगा नए गुट तो adjective होता है समझ में आये दुबारा बताउं दुबारा देखेंगे दुबारा देखेंगे फड़ा पट गुज हमारा adjective होता है पर्सें और धिंक की quality बताता है हा कि न यहाँ पर देखेंगे player noun है कैसा player good player quality बता रहा है English noun है कैसे English, good English, quality बता रहा है, good adjective है यहाँ पर यह सुरनो, पका, चलें लेकिन जो well होता है, basically adjective भी होता है, adverb भी होता है जैसे सवाल था, how are you, जबाब दिया, I am good यह गलत है कारण उसके बीचे यह है कि यहाँ पर adjective के requirement तो थी क्योंकि I के बारे में बताना था लेकिन quality बताने वाले नहीं, हालत बताने वाले, condition बताने वाले adjective की requirement थी, तो I am well बोलेंगे ऐसे ही she speaks English, यह verb है, यह noun है, तो वो English अच्छे तरीके से बोलती है तो बोलने वाले word को modify करना है, तो यहाँ पर adverb चाहिए क्योंकि verb की modification चाहिए, और वो adverb करता है हा की न, पक्की बात है, समझ में आया, अच्छा, इस वाले sentence का, इस वाले sentence का, और इस वाले sentence के भीच में difference बता पाएंगे जैसे इसको देखो, she speaks good English, इसका मतलब है कि वो अच्छी English बोलती है, यहाँ पर quality किसकी बताई जा रही है English की, इसलिए good adjective है, और यहाँ पर बोला जा रहा है कि she speaks English well, वो English अच्छे तरीके से बोलती है यहाँ पर किसकी quality बताई जा रही है, बोलने की, यहाँ verb की quality बताई जा रही है, speaks की बोलने की, और पीछे बताई जा रही है, English की quality तो उमीद करता हूँ, दोनों में difference समझ में आ गया हुगा, अगर दोनों में difference समझ में आ गया है, तो एक काम करते हैं, अब आप मुझे बताईए, और मेरी वीडियो भी आईगेस वापिस आ गई है, मैंने शौ पे क्लिक किया है, है ना, तो अब आप मुझे बताईए, the quality of apples is good or well, तो भाया, apples की quality बतानी है, अगर apples की quality बतानी है, तो quality बताने के लिए good आता है, या well आता है, क्योंकि quality noun है, article है इसके पहले, और noun के बारे में adjective good होगा होता है, तो well भी adjective है, एक तरीके से देखा जाए, तो well adjective and verb दोनों होता है, लेकिन यहाँ quality बताने वाल adjective आएगा तो good चाहिए, यह सो नो, the quality of apples is good, लेकिन यहाँ देखेंगे, I am not feeling, feeling, हालत condition है न, verb, तो क्या चाहिए बचे, adverb चाहिए, I am not feeling good नहीं, I am not feeling well today, तो क्या अगर मैं वही sentence जो मैंने आपको सबसे पहले दिखाया था, मैं आपको दिखा दू, तो क्या आप grammatical mistake बता पाएंग मैं कैसा perform किया, बढ़िया perform किया, मतलब verb को qualify करना, बचे, verb को qualify करने के लिए तो well ही आता है, आप लोग जानते हैं, well ही adverb होता है, क्योंकि good तो adjective होता है, तो she has performed very well in the board examinations, मैं ये उमीद कर रहा हूं कि मेरा point आप लोगों को एकदम clear हो गया होगा, इसी के साथ आगे चलते है, next type के ऊपर, तो चलिए एक काम करते हैं, पहले sentences के ऊपर नजर डाल लेते हैं, तो आपके सामने screen के ऊपर दो sentences है, यह आप लोग देखेंगे, मुझे बताएंगे कि इनके अंदर क्या आपको grammatical mistake दिखाई दे रही है, पहला sentence है, इंद्रा गांदी was the first prime minister of India, और दूरस sentence है, गांदी जी was the first leader of his time, अगर आपको इनके अंदर कोई mistake दिखाई दे रही है, तो बहुत अच्छी बात है, नहीं दिखाई दे रही, तो आज ही यहीने tackle करने की कोशिश करते हैं, इस type के points को समझेने के लिए आपको जानना है, difference दो words के बीच में जो की है, first और foremost, तो आ सबसे पहला, मतलब most of the students के बच्चों के दिवान में यही चीज़ आती है, जबकि एक गलत ऐसा नहीं होता, first का मतलब होता है, पहला वो बात एकदम सही है, यह order को denote करता है, लेकिन foremost का मतलब सबसे पहला नहीं होता, foremost का मतलब होता है, prominent या फिर notable और अंग्रेजी भाशा मे कहें, आसान शब्दों में, तो famous प्रसिद जिसे हम कहते हैं, हाँ की ना, तो foremost मतलब प्रसिद और first मतलब पहला तो आप जानते हैं अच्छे से, तो अगर मैं आपको वही दो sentence अब दिखाऊं तो अब आपको समझ में आ रही है चीज़ी, इंदरा गांदी was the first prime minister of India, जब आ अपने ही तरफ से अलग से words add नहीं कर सकते हैं, जो लिखे हुए sentences हैं उसी के अंदर error डूनना है, तो इंदरा गांदी was the first, क्या वो पहली prime minister थी इंडिया की, first women तो थी लेकिन पहली तो नहीं थी न, तो अगर पहली नहीं थी तो वहाँ वो पहला कहना ही नहीं चाहरा होग किसकी बात करया था, foremost कि परसिद प्राइम मिनिस्टर इंडिया की थी, clear है, क्योंकि emergency उनके टाइम पे आया था, और पहली women भी थी, इसलिए परसिद थे, आके न, चलिए, गांदी जी was the first leader of his time, क्या गांदी जी अपने समय के पहले leader थे, नहीं न, उनसे पहले और भी leader थे न, तो वो first कहना ही नीच है रहा था, वो क्या कहने की कोशिश कर रहा था, वो foremost कहने की कोशिश कर रहा था, कि गांदी जी was the foremost leader of his time, इंद्रा गंदी was the foremost prime minister of India, yes or no, तो बहुत simple सा point था, आजेगे next, अभी ये चोट-चोटे बचे हुएं, ये good well है न, आपके ये, अभी जो पर, वर्ड्स वो रहा हैं, एक है former और लेचर, एख है first और लास्ट, एक है former और लेचर, एक है first और लास्ट, तो basic सी बात आप ये जाने की कि ये former और जो letter होता है, ये दो persons or things के लिए यूज होता है, और दो मेंसे जब पहले वले की बात करते हैं तो former आता है और बाद वल लेकिन बस दो के लिए और अगर दो से ज़्यादा persons और things की बात करें तो पहले वाला ये और बाद वाला ये दो से ज़्यादा की बात करें तो example के तूर पर जैसे आपके सामें एक sentence राहुल और साहिर आर इंटेलिजेंट but the first is more intelligent than the last क्या ये sentence ही आप बुलेंगे गलत है कैसे कितने बंदे हैं यहाँ पर एक और एक मिला के दो बनगे अब first और last हमने use कर दिया जबकि first और last तो दो से ज़्यादा के लिए आता है तो यहाँ क्या होना चाहिए तो first की जगा आएगा former और last की जगा आएगा latter तो क्या बनेगा राहूल और साहिल और इंटेलिजेंट बड़ फॉर्मर इज़्यजेंट और इंटेलिजेंट और इंटेलिजेंट अब कितने बंदे हैं यहाँ पर एक दो और तीन अब तीन लोग है अब दो से ज़्याद है अब former letter नहीं आ सकता आपने लेकिन यूज़ कर दिया आप first यूज़ करेंगे और last वाले के लिए letter नहीं last ही यूज़ करेंगे but the first is more intelligent than the last जो पहले वाला है वो last वाले से मतलब जो राहूल है वो करन से ज़्याद इंटेलिजेंट है यह सुरनो चलिए जी चले आगी चलो जी इसको देखिए एक पर राधाज थ्री चिल्रन शांतना मनु एं मीरा आट अलेंटेड बदी लैटर एक्सील दी अधर टू अब देखो तीन है वन टू थ्री तो तीन है तो आप लोग जानते तो लैटर तो आनी सकता क्या आना चाहिए लास्ट आना चाहिए यह सुरनो पक्का चले और देखें चलो और देखतें बालाज टू ब्रिदर्स राकेश और भरत आर वेरी इंटेलिजेंट एंड हाड़ अब आपको इतना समझ में आ रहा है कि D-part में mistake है लेकिन क्या mistake है पहले बात तो भाई कितने एक और यह दो यह सर नो तो फिर लैटर आया हुआ है आपको लग रहा होगा कि लैटर तो आया हुआ है सर आपने mistake कैसे बता दी इसके इंदर तो no error होना चाहिए था और दो की ब तो बच्चे जनरली इसके अंदर लगा देते हैं लेकिन डी पार्ट में मिस्टेक है ध्यान रखिएगा क्योंकि दो के लिए लेचर तो आया हुआ है लेकिन कमपैर्टिव डिगरी भी तो आती है मोस्ट नहीं आ सकता है ना अगर मोस्ट यूज हुआ हुआ है तो चलिए इसको देखे एक पर राहुल और साहिल और बोथ एक्सलेंट राइटर बड़ प्रेफर दी लास्ट वन फिर से वही वाली बात कितने हैं बच्चे दो है ना तो दो है तो लास्ट नहीं आई प्रेफर दी लैटर वन बोलो हां नहीं बोलोगे क्या चलें चलो जी और दो फिल्म्स इन विच इस्टार्ड आई तिंग दा फॉर्स वन इस दी बेस्ट कुछ याद करो अभी कुछ ताइम पहले ये सेंचेंस आया था जब स्ट्रक्टिर्स बताये थे कंपैर्टिव डिगरी के आया था नहीं आया था अब उसमें मैंने तोड़ा से चेंजिस किया है ध्यान से देखो कि क्या मिस्टेक हो सकती है कितनी फिल्मे है दो पहली बात दो है तो बैटर नहीं होगा बैस्ट होगा दूसरी बात फर्स्ट भी नहीं होगा फॉर्मर होगा क्योंकि दो के लिए फॉर्मर और लैटर आता है दो से ज़्यादा के लिए फॉर्स लास्ट आता है तो पहली बात तो कंपैर्टिव डिगरी करेंगे बैटर आएगा दूसरी बात former भी आएगा, दो mistake इसके अंदर तो of the two films in which he start I think the former one is the better मतलब वो दो filmें जिसने जिन दो filmों में उसने acting की थी मुझे लगता है कि जो पहले वाली है वो better थी ठीक है? चलें? चलो एक ओर टरम होती है later later का मतलब होता है बाद में यह letter से different है वो generally former के context में ही होता है कि पहले वाला, बाद वाला इसका मतलब होता है later होता है बाद में उससे she came later than her husband अपने husband से बाद में आया आप letter नहीं लगा सकते क्योंकि letter दो में से पहले वाला है ना? सुरी, दो में से बाद वाला letter basically वहाँ use करते है I'll tell you later ना की letter clear है? बहुत simple सा था चलिए तो यह बिलकुल last point है एक बाद sentences के दर्ब नदर डाली है और इनको सीखते है फिर अच्छे से वीडियो को post कीजिए, देखे कि इनके अंदर क्या mistake आपको दिखाई दे रही है अगर किसी भी तरीकी कोई mistake है दर बताओ और अगर नहीं समझ में आ रही है तो मैं आपको इसका concept सिखाने की कोशिश करता हूँ बहुत असाल है सीखें? चलो आओ तो फिर तो मुझे लगता है कि content पीछे hide हो रहा होगा एक काम करते हैं वीडियो को hide करते हैं अपनी भी लीजिए अच पर क्लिक करते हैं आपके सामने आपको term दिखाई दे रही है numeral adjectives yes or no इस जो numeral adjective है बेसिकली इसकी दो category होती है first होती है ordinal, second होती है cardinal original को याद करना बहुत असान है order से आप link कर सकते है order बताने वाले जितने भी words होते है वो सबके सब original numeral adjectives होते है और एक होता है cardinal cardinal को आप link कर सकते है counting से और जितने भी counting बताने वाले शब्द होते है वो cardinal numeral adjectives होते है सरी ये order बताने वाले शब्द जैसे कि first, second, third, next, last, etc और cardinal तो आपको बतागे counting 1, 2, 3, etc तो याद आप कर सकते हैं न, O से order, C से counting है न अब क्या है कि इनकी दो खास बात है इनकी दो खास बात हैं जो कि आपको अच्छे से जान नहीं है खास बात क्या है कि मैं उपर लिख दूँ, side में लिख दे दाँ, ठीक है खास बात यह है इनकी, एक second सबसे important बात यह है कि ordinal और cardinal जब कभी भी एक ही sentence में आते हैं तो पहले हम ordinal लिखते हैं और बाद में cardinal लिखते हैं structure होता है O, C का जब कभी भी ordinal और cardinal मतलब order बताने वाले words और counting बताने वाले words एक ही sentence में आते हैं तो structure बनता है O plus C का पहले original फिर cardinal clear है पक्की बात है जैसे काम करते हैं पहले दो sentences पे नजर डालो पहले दो sentences पे आप लोग नजर डाले तो उसने बोला the two first chapters of this book is very interesting two first ये two counting है first आपका order है लेकिन structure तो OC होता है तो first two होना चाहिए होना चाहिए की नहीं होना चाहिए first two chapters of this book दूसरी बात ये is verb है इसको subject चाहिए होगा ये subject होने सकता है क्योंकि of preposition का object है तो subject यहीं बना है na first two chapters plural है तो आगे verb भी plural आएगी हाँ की न yes or no ऐसे five last नहीं होगा last five होगा पहले ordinal फिर cardinal और आगे फिर verb भी plural आएगी the last five coaches of this train are very dirty yes or no लेकिन एक structure ओर है जैसे कि मैंने कहा कि पहले ordinal फिर cardinal आता है एक point ओर है कि जब कभी भी ordinal आपको दिखाई दे बचे ordinal ordinal अपने पहले हमेशा दा ले के आता है ordinal अपने पहले हमेशा दा ले के आते है ध्यान रखेगा जैसे कि नीचे वाले दो sentence देखो I got first prize गलत होगा I got the first prize I was last to enter the room I was the last to enter the room ये जितने भी ordinal है न ordinal ध्यान रखेगा ordinal अपने पहले दा ले के आते है आप उपर वाले sentences में भी देख सकते है जब मैंने two first को first two की आदे को first के पहले दा है जब मैंने five last को last five की आदे को last के पहले दा है तो दो मोटी मोटी बते बताई पहले ordinal फिर cardinal और उसके बाद क्या बताया कि ordinal के पहले आपका क्या use होता है दा का use होता है ठीक है तो उमीद करता हूँ कि adjective chapter आपको अच्छे समझ में आ गया होगा जितने important बाते थी, जितने भी major points थे मैंने सारे cover करने की कोशिश की है और मैं ये expect कर रहा हूँ कि आप हर एक chapter के notes बना रहे हैं हर class में बोलता हूँ, हर video में बोलता हूँ कि मैं notes क्यों नहीं बना रहा हूँ, बस मैं video videos की क्यों देख रहा हूँ मुझे notes बनाने चाहिए, सर बार-बार उस चीज के ओपर emphasize कर रहे है उसके ओपर थोड़ा stress डाल रहे है तो लगता है मुझे notes बना ही लेने चाहिए, क्या पताक मेरा कुछ फाइदा ही हो जाए तो अब मालो की 10 बच्चों में से पहले 5 बच्चे बना रहे थी, मेरे बार-बार बोलने से अगर 7 बच्चे भी बना लेते हैं, तो बहुत अच्छी बात है अब पढ़ो, ना पढ़ो, कंसिस्टेंसी के साथ वीडियो देखो, ना देखो, प्रैक्टिस करो, ना करो, वो सब आपके ऊपर है आप नहीं करो के तो आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा, इसमें मेरा क्या चला जाएगा देखो, एक गुरू होने के नाते, एक टीचर होने के नाते, बस मैं अपने responsibility निभा रहा हूँ जो मेरा काम है, एक टीचर का, एक गुरू का काम होता है, कि जो अंधकार जहां पे है, उसके उपर प्रकाश डाला तो बचे मेरा तो काम है, तो मैं तो बार-बार बोलूँगा, कुछ बचे इरिटेट हो जाते हैं इस चीज़ों को लेकित, तो तीचर की बातों का बुरा ना माने और इरिटेट ना हो, बिल्कुल बिचे कहा है और किसी भी तरीकी के कोई और चैप्टर में, किसी भी जगह पे, कहीं पे भी कोई दिक्कतार या कुछ प्रॉबलम है, तो मुझे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दिया करो सर, यह यह चीजे हैं, इनको कैसे टैकल करें, रैसे तो मैं आने वाली वीडियो में बहुत सारे पॉइंट्स कवर करने वाला हूँ, चैप्टर्स और जो प्रैक्टिस कोईशन से कवर करने वाला हूँ, निश्चिंत रही है, आपको प्रॉबलम नहीं होगी, है ना, यह आसान कोशन होंगे, SSE वाले एक्जामिनेशन वाले के लिए, और जो थोड़े अच्छे लेवल के कोशन होंगे, वो बैंक एक्जामिनेशन के, बैंक में जनरली इंग्लिश जो होती है, मेंस वाले जो पेपर होता, उसमें बहुत अच्छी आती है, तो आप सारी चीज़ो प्रेक्शन में जरूर बताइए का कैसी लगी क्लासे, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत प्याद, बिडबाए